प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता है, आज पूरा विश्व कोरोना वाइरस का सामना कर रहा है, जिसकी वज़े से सारी व्यवस्थाएं, हर शेत्र में परभाव पड़ा है, सारी व्यवस्थाएं उतल-उतल हो चुकी है, कहीं इकठे नहीं हो सकते, आप लोगों के क्ल पर देख रहे हैं, न्यूज में भी देख रहे हैं, कि एकठा होने पर इसका संक्रमन फैलने का बहुत ज़्यादा संभावना होती है, तो उससे बचाओ के लिए ही स्कूल कॉलिजिज बंद कर दिये गए हैं, और आपकी ओन-लाइन सिक्षा के लिए व्यवस्था सार्षन क दरब से की जा रही है, उसी कड़ी में आपकी लिए ये वीडियो भीजी जा रही है, जिनसे कि आपकी पढ़ाई का नुकसान ना हो, आप इन वीडियो को ध्यान से देखें, और अपना काम करते रहें, इनने ध्यान से देखते रहें, पढ़ते रहें, अपने कॉपियों मे भी ये काम करते रहें जिससे कि आपका कोई नुक्सान ना हो तो सबसे पहले अब हम आपको यह पार्ट सुरू करते हैं हमारा पहला पार्ट है दा एंचेंटेड पूल है एंचेंटेड पूल का मतलब होता है कोई वशीक्रत तालाव एक ऐसा तालाव जिसे किसी ने अपने कबजे में ले लिया हो अपने द्वारा उसे मंत्रों से मंत्रमुग्द कर दिया गया हो और उसकी आज्या के बगएर आप उस तालाव का पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं अच्छे लायर रहे हैं बहुत अच्छे राईनी तिंग रहे हैं सी राजगोपालाचारी है जिनका उपनाम था राजाजी उनका जन 1878 में हुआ था और उनकी मरत्यू सन 1922 में हुई थी राजाजी भारत के वो पहले नागरिक है जिनने भारत रत्न से संबानित किया गया था भारत रत्न हमारा सरवोच नागरिक संबान है जो किसी भी उस छेत्र में दिया जाता है जिस छेत्र में कोई भी व्यक्ति बहुत बड़ा काम करता है तो राजाजी हमारे भारत के पहल भारत रद्न सम्मानित व्यक्ति है। इस पार्थ में जो आपका है महाभारत के एक विशेष प्रसंग का वर्णन किया गया है। जब प्रण्डव वनवास के इसमें होते हैं हावस्था में तो जंगल में घूमते हुए प्यास से व्यक्छा कर रहे हैं। और प्यास से वाकुल होने के बाद, पानी की तलाश में निकलते हैं, और पानी की तलाश में निकलने के बाद, युदिश्टर जो उनका वहां कहीं बैठे हुए पृतिक्षा कर रहे हैं, वो परिशान हो जाते हैं, उनके बहुत दिर तक ना आने से, और आखिर में यह होता ह जब युदिष्टर परिशान हो जाते हैं पृतिक्षा बहुत जादा हो जाती है तो युदिष्टर भी उनकी पृतिक्षा छोड़के तालाब की खोज में निकल पड़ते हैं जब निकलते हैं तो आगे उनहें चलते फिरते उन्हें पताझ चलता आगे जाके, कि उनें बहुत उच्छा तानाग मिलता है जो चारों तरफ़ बहुत भर ऑरे मैदान से घास फिल मैदान से घिरा हुआ है पहुँत सचिसमपानी है, उसे देख कर जब över Medicare उसके पहुंचरी उन्हें पता चलता है कि उने के चार बाई वहां ओरचित पड़े ऊथे हैं। उन्हें देख कि योरिष्टर बहुत परेशान वो सोचते हैं कि चलो कम सकम पहले प्यास मुझाली जाए, फिर देखते हैं क्या होता है, जैसे ही वो पानी की तरफ बढ़ते हैं, पानी पीने की कोशिश करते हैं, तब ही उन्हें एक आवाज आती है, कि इस तालाब का पानी मत पीना, ये तालाब मेरा है, उस आवाज का बिना शरीर की यक्षकी ही हो सकती है, और वो समझ जाते हैं कि उनके भाईयों के साथ क्या होगा, अर्थार उनके भाईयों ने बिना इस पर ध्यान दिये पानी पिया होगा, और वो यक्षके स्राप से मोर्चित हो गए होगा, अब युद्धिश्ठर एक पल में ये सोच रहते हैं कि मुझे अपने भाईयों को किस तरह बचाना है, और वो उस आवाज की तरफ कहते हैं कि आप अपने प्रशन पूछे, वो जो शरीर रहीत आवाज है, वो अपने प्रशन पूछती है, जो यक्ष होते हैं, और वो प्रशन पूछते जाते हैं, युद्धिश्ठ उनके सबी प्रश्णों का उत्तर सही सही देते रहते हैं। उन प्रश्णों के उत्तर से यक्ष बहुत प्रसंद होते हैं। आखिर में यक्ष कहते हैं कि आप अगर चाहें तो आपके इन चारों भाईयों में से एक भाई को जीवित किया जा सकता है। युदिष्टे एक पल केले सोचते और कहते हैं यख्ष के पूछने पर कि आप मेरे नकूल भाई को पुनजीवित करते हैं इस प्रशन पर यक्ष उनसे फिर पूछते हैं कि आपने अर्जुन और भीम जो इतने शक्तिसालिय हैं जो इतने वीर हैं जो आपके सरक्षा भी करते हैं उनके मुकाबले अपने नकुल को की चुना है तो युदिश्टर सोच उनसे जवाब देते हैं यक्ष को के मेरी दो माए हैं कुंती और माद्री कुंती का मैं एक पुत्र जीवित हूँ इसलिए वो पूरी तरह दुखी नहीं है, और मादरी का एक नगुल पुत्र जीवित रहेगा तो वो भी पूरी तरह दुखी नहीं होंगी, और ज्याय के हिसाब से दौनों मातां का एक पुत्र जीवित होना ही चाहिए। इस उत्तर से यक्ष बहुत प्रसंद होते है उसके बाद वो उपके चारो भाईयों को पुनरजी ने कर देते है और इस तरह फिर बाद में पता चलता है कि वो यक्ष का रूप लिये हुए यम्राज थे जो युदिष्ठिर की परिक्षा लेने वहाँ पर आयों थे और इस तरह युदिष्ठर अपने चारो भाईयों को जीवित करके वापस आ जाते हैं यह इस पार्ट की एक सारा निश्था हैं इन्दी में जो मैंने आपको इस लिए बताया है जिससे के आप इस पार्ट को समझ सके हैं अब मैं अगला इसकी जो हम परग्राप पढ़ेंगे मैं पहला परग्राप शुरू करता हूँ जिन बच्चों के पास किताबे हैं वो अपनी किताबे खुल लें हमारे साथ चलते रहें पढ़ते रहें और जिन के पास किताबें नहीं हैं वो इस वीडियो में देवी किताबों के जो हैं उसे देख लेंगे उसमें से नौट करत मरते हुए और प्यासे मरते हुए अपने भाईयों का इंतियार किया उनके प्रतिक्षा की क्योंकि वो पानी की तलास में गए हुए है Can they have been subjected to a curse? Or are they still wondering about in the forest in search of water? वो सोच रहे हैं क्या वो किसी श्राप का शिकार हो गए है या अब भी जंगल में पानी के तलास में घूम रहे? कर्स मने होता है श्राप और फेंटिड मने होता है बेहुष हो जाता इन मीनिंग्स को आप साथ के साथ नौट करते चलेंगे जिससे कि आपको बाद में पढ़ने में सुविधा रहेंगे तो युदिश्टर ये सोचते हैं कि मेरे भाई या तो किसी शराप का सकार हो गए है या वो अभी भी पानी की तलाश में जंगल में घूम रहे हैं कि वो उन्हें सहन नहीं कर पाए और ज़्यादा विचार करना उन्हें सोचनिया बंद कर दिया और राइवन बाई एन ओवर पावरिंग थश्ट और उन्हें प्यास भी बहुत ज़्यादा लगने लगी थी युदिष्टिर प्यास से बहुत परेशान होते हुए आखिर मैं युदिष्टर नहीं नहीं लिया कि वो वहां से अपने भाईयों की और पानी की तलाश में निकल पड़े और ये उमीद होने थी कि वो अपने भाईयों को और पानी को ढूंड ही लेंगे युदिष्टिर प्यास से अपने उसी दिशा में चल पड़े जिस दिशा में उनके भाई गई थे और वो रास्ता जंगली भालू, चित्तिदार, हिरन, बड़े बड़े जंगली पक्षियों से भरा हुआ था महां इनके पैरों के निशान बने हुए थे, जानवरों के बक्षि ऊड़ रहे थे और अंत्त है दिश्टिर चलते चलते अपने भाईयों को तलाशते पानी को तलाशते हुए ऐसी जगे पहुँच गे जहां एक हरे घास के मैदान से घिरा हुआ बहुत स्वच पानी का जब उन्होंने वहां जाके अपने भाईयों को बिलको सीधे लठे की तरह है जैसे जंडा लगाने का लठा डंडा होता है इस तरह पड़े देखा अने बिल टो रेश्टें इस ग्रीफ तो वह अपने दुख को सहन नहीं कर पाए ग्रीफ माने होता है दुख और रेश्टे वहां जोर-जोर की आवाज में फिर अपने आपको ना समालने के वज़े से जोर-जोर की आवाज में रोने लगे He touched the faces of Bheem and Arjun उन्होंने Arjun और भीम के चाहरों को छुआ As they lay so still and silent and not क्योंकि उनके भाई बिलकुल शान्थ और श्थिर बिना हिले दुले महाँ पर पड़े हुए थे उनकी इस अवस्था को देखके युदिश्थिर विलाप करने लगे Was this to be the end of all our rules और वो विलाप करते हुए कह रहे हैं कि क्या हमारी सारी पृतिज्याओं का सारी जो हमारी कसमें हमने खाई थी जो हमने पृतिज्याओं की थी क्या उनका यही अंतोना था Just when our exile is about to end और वो भी तब जब हमारा बनवास लगभग खत्म होने को है You have been taken away तुम मुझे छोड़ के जाने को थे अभी तुम मुझे छोड़ के जाने वाले थे Even the gods have forsaken me in my fortune और यहां तक की मेरे देवताओं ने भी मेरे दुर्भागे में मेरा साथ छोड़ दिया है और इस तरह बहुत दुखी होके विलाब करते रहते हैं As he looked at their mighty limbs, now so helpless, they sadly wondered who could have been powerful enough to kill them और जब उन्होंने उनकी मजबूत भुजाएं देखी, मजबूत तक ने देखे इतने अपने बल्वान भाईयों को देखा जो इस तरह ऐसा है आवस्था में पड़े हुए थे तो वो बड़े आश्चे ले चकित हुए कि इतना शक्तिसाली कौन हो सकता है कि जो मेरे इतने बल्वान भाईयों को मार दे क्योंकि का जाता है भीम में तो 16,000 रातियों का बल था और जुनके गांडियों कोई सामना नहीं कर सकता था पूरे विश्व में तो उन्हें आश्चरी होगा कि इस तरह मेरे भाईयों को किसने इस अवस्था में पहुंचा दिया है देन ही टू डिसेंड़ इंटू पूल उसके बाद युदिश्टिर भी तालाब में पानी पीने के लिए उतर गए ड्राउन टू दावाटर बायान ओवरपारिंग थिश्ट और जो प्यास से वहाक्ल होगा बहुत ज़्यादे वहाक्ल होगा के पानी पीने को लगे At once the voice without form, world, form mean akar, and world mean chetavonin dhi. जैसे उन्होंने पानी पीने की कोशिश की, उन्हें बिना शरीर की आवाज ने chetavonin dhi. Your brothers died because they did not heed my words. Heed माने धान ना देना. उन्होंने कहा, उस आवाज ने कहा कि तुमारे भाई इसलिए मर गए हैं, क्योंकि उन्होंने मेरे शब्दों पर धान नहीं दिया था. They tried to drink water without answering my questions. तुमारे भाईयों ने कोशिश की थी, बगर मेरे प्रश्णों का उत्वर दिये, पानी पीने की. Do not follow them. तुम उनका आनुसरान मत करो. उनकी तरह मत करना. Answer my questions first and then you can quench your thirst. Quench thirst means, प्यास बुझाना. यश कहते हैं, युदिश्टर से का, तुम अपने भाईयों की तरह मत करना. तुम पहले मेरे सवालों का उत्वर दो. और उसके बाद आप अपनी प्यास बुझा सकते हो. This pool belongs to me. ये तालाब मेरा है. अब हमारा तीसरा पहरा सुरू होता है. It did not take युदिश्टर a moment to understand that these could be none other than the words of यक्ष. इस शरीर रहित आवाज को सुनने के बाद, युदिश्टर ने यह अंदाजा लगा लिया, उन्हें यह पता चल गया, कि ये आवाज यक्ष के अलावा और किसी की नहीं हो सकती. And guess what had happened to his brothers? और इस सारे घटना करम से युदिश्टर ने यह अनुमान भी लगा लिया, कि उनके भाई के साथ क्या हुआ होगा? उनके भाईयोंने यक्ष की बातों पर ध्यान नहीं दिया होगा, उसके प्रश्णों को अन्सुना कर दिया होगा, और पानी पीने की चेशिटा करने के कारण ही उनकी यह आवस्था होई होगी. It took him no time to see a possible way of bringing them back to life. और यह पता लगने के बाद कि यह तालाव यक्ष का है, युदिष्टिर ने अपने भाईयों को पुनरजीवित करने की संभावना का भी अंदाजा लगा लिया. जब उनके लगा कि यह यक्ष का तालाव है, यक्ष के प्रश्णों का उत्तर देके हैं, उन्हें लगा कि मैं अपने भाईयों को पुनरजीवित कर सकता हूँ. He said to the bodiless voice, please ask your questions. उन्होंने उस शरीर रहीत आवाज से कहा, कि तिरपे आपने प्रश्ण पूछें. The voice put questions rapidly one after another, rapidly माने जल्दी-जल्दी. उस आवाज ने जल्दी-जल्दी शिग्रता पूरक एक के बाद अपने सवाल, एक के बाद एक करके पूछने, आरब कर दिये. What is excuse man in danger? यह पहला प्रश्ण था यक्ष का युदिष्टिर से, what is excuse man in danger? खत्रे के समय मनुष्य की रक्षा कौन करता है? करेज, साहस, यह युदिष्टिर ने उतर दिया. कि यदि हम खत्रे के समय अपने साहस से काम लेंगे, हिम्मत नहीं खोएंगे, तो हम बड़े-बड़े खत्रों का सामना कर सकते हैं. युदिष्टिर ने प्रेशन पूछा कि हम किस विध्यान को पढ़के बुद्धिमान हो सकते हैं? ऐसी कौन सी विध्यान है, ऐसा कौन सी विध्या है, जिसे पढ़ने के बाद मनुष्य बुद्धिमान हो सकता है. Not by studying any शास्त्र, does man become wise. युदिष्टिर उतर देते हैं कि किसी शास्त्र के या किसी विध्या के पढ़ने से व्यक्ति बुद्धिमान नहीं होता. It is by association with the great in wisdom that he gets wisdom. विध्या पढ़ने से या शास्त्र पढ़ने की अपेक्षा, हम बुद्धिमान व्यक्तियों के संगत में रहकर ही विध्वान बन सकते हैं, बुद्धिमान बन सकते हैं. ऐसे लोग जो हमसे जादा बुद्धिमान हैं, उनकी संगत ही हमें बुद्धिमान बना सकती है, ना के कोई शास्त्र या कोई विध्या. दायक्ष आस्क्ड, what is shifter than the wind? फिर्यक्ष पूछते हैं कि हवा से भी तीवर क्या है? कि मनुष्य का जो मस्तिस्क है, वो हवा से भी तीवर है, जैसे कि हवा बहुत तेज चलती है, बहुत जल्दी कहीं से कहीं पहुंच जाती है, लेकिन मनुष्य का मस्तिस्क जो है, वो पल भर में कहीं भी पहुंच सकता है, आप लोग सोख सकते हैं, अभी आप अपने कॉलि कुछ भी सोच सकते हैं, तो इसलिए ये दिश्टर कहते हैं कि मस्तिस्क की जो गती है, जो तीव रताया वो वाई उसे भी तेज होती है. What is more fated than a dry distal? एक सूखे तिनके से भी ज्यादा हलका क्या है? मुर्जाया हुआ, fated माने मुर्जाया हुआ. एक सूखे तिनके से भी ज्यादा मुर्जाया हुआ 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 हुआ. ऐसे व्यक्ति को आप कुछ भी कह देते हैं, तो बहुत ज्यादा परेशान, बहुत ज्यादा दुखी हो जाता है. कोई भी चीज वो सहन, थोड़ा सा हासी मजाक भी सहन नहीं कर सकता. But, be friends, a traveler, एक यात्री का मित्र कौन होता है. जब आपके यात्रा में जा रहे हैं, तो आपका मित्र आपे क्या होता है? युदिष्ठिर उत्तर देते हैं, learning, ज्ञान, वहां आपका ज्ञान ही आपका साथने बाता है, वो हर जगह आपका काम पूरा करता है, आपके काम आता है. Who is the friend of one who stays at home? यक्ष्पूशते हैं, कि जो व्यक्ति घर पे रुका हुआ है, अपने घर में है, उसका मित्र कौन है? The wife. जो दिश्टिर उत्तर देते हैं, पत्नी. अर्थात, जो व्यक्ति अपने घर पे है, उसका जो मित्र होती है, उसका सबसे अच्छा सेयोगी, साथ ही जो होती है, वो पत्नी होती है. Who accompanies a man in death? फिर यक्ष्का प्रेशन आता है, कि मृत्यू के बाद व्यक्ति के साथ कौन रहता है? धर्मा, that alone I complete a soul in its solitary journey after death. युदेश्चर उत्तर देते हैं, कि धर्म, केवल धर्म ही एक आत्मा का साथ देता है, जब वो अपनी एकान्त यात्रा पर जाती है. एकान्त का मिन्स, मरत्यू के बाद, जब आत्मा के साथ शरीद नहीं जाता, वो स्वर्व की तरफ जाती है, तो केवल धर्म ही ऐसा है, जो उसका साथ देता है, उसके साथ वहां तक पहुंचता है. Which is the biggest vessel? यक्ष्का प्रेशन आता है, सबसे बड़ा पात्र क्या है? The earth which contains all within itself is the greatest vessel, भूमी, जो अपने अंदर सब कुछ समाया हुए है, सब कुछ इसके अंदर समाया हुआ है, इसलिए यहे ही सबसे बड़ा पात्र है. What is happiness? यक्ष्क पूछते हैं प्रसन्यता क्या है? Happiness is the result of good conduct. यजिश्टर उत्तर देते हैं, कि खुशी जो है, वो हमारे अच्छे आचरन का परिणाम है. यह से आप देख सकते हैं, कि अगर हम अच्छे काम करेंगे, तो हमें उसका अच्छे result मिलेंगे, अच्छे परणाम मिलेंगे, तो हम ज़्यादा खुशियां पराप्त करेंगे. अच्छे काम नहीं करेंगे, तो परिशानियां हमारी बढ़ती चली जाएंगी, और खुशियां हमारी दोर होती चली जाएंगे. इसलिए दिश्टर भी कहते हैं कि खुशी हमारे अच्छे आच्रण का, अच्छी बातों का, अच्छे व्याभार का ही परणाम होती है. What is that by giving up, which man becomes loved by all? यह अगला प्रसना आता है, वह क्या है जिसके छोड़ देने से मनुस्या सब का प्यारा हो जाता है. Pride, घमंड, for if man gives up being proud, he will be loved by all. यह दिश्रुतर देते हैं, घमंड एक ऐसी वस्तु है, जिसे अगर हम छोड़ देंगे, तो हम सब के प्यारे हो जाएंगे. वही एक ऐसी बात है, जिसके छोड़ देने से मनुस्या को सभी प्यार करने लगते हैं. यह आप भी देखते हैं, कि घमंड एक आदमी से कोई भी बात करना या मिलना पसंद नहीं करता है. What is the loss which yields joy and not sorrow? यह दिश्र का आगला सवाल, कि वह कौन सी हानी है, वह कौन सा नुक्सान है, जिसके होने से मनुस्या खुश होता है, दुख ही नहीं होता है. अक्सर ऐसा होता है कि जब हमारी कोई चीज खुजाती है, तो हम नुक्सान होता है, दुख होता है नुक्सान से. लेकिन यह दिश्र का प्रेस्न यह है, कि वह कौन सी वस्तु है, जिसके खुजाने से मनुस्या को खुशी प्राप्त होती है. यिल्ड बने कोई चीज पैदा होना या कोई चीज प्राप्त होना तो यह उसका प्रेशन है कि वह ऐसा कौन सी हानी है जिससे हमें दुख होने की बजाए खुशी होती है तो युदिश्टर उत्तर देते हैं, एंगर, क्रोध, if we give up being angry यदि हम क्रोधित होना छोड़ देते हैं, यदि हम गुस्सा होना छोड़ देते हैं, we will no longer be subject to sorrow तो हम ज्यादा लंबे टाइम तक दुखी नहीं होंगे अगर हम क्रोधित होना छोड़ देंगे, तो हम ज्यादा दुखी होना भी छुट जाएगा हमारा ज्यादा हमें परिशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा वाट इस देट, by giving up, man becomes rich ये यक्ष का अगला सवाल होता है, कि वो क्या है जिसके छोड़ देने से, जिसके त्याग देने से मनुस्से धनी हो जाता है यहां भी यह प्रशना आता है कि त्याग देने से मनुस्से धनी कहा होता है, त्याग देने से तो चीज हमारे पास से चली जाती है इसलिए उप्रशना आता है, युदिश्टिर उत्तर देते हैं, desire इच्छा, if man gives up being greedy, he will become wealthy वो कहते हैं, अगर मनुस्से लालच छोड़ दे, तो वो धनी हो जाता है क्योंकि यह हमारी साहित्य में भी कहा गया है, सास्त्रों में भी कहा गया है कि संतोस ही सबसे बड़ा धन होता है तो यदी हम लालज करना छोड़ देंगे उचछा एक छोड़ देंगे तो हम स्वभा होते ही स्वभावड करूप से धनी हो जाएगे क्योंकि यह आप लोग भी देखतें हैं कि हमारी इच्छा कोती है करते हैं हमारी इच्छाओं का दायरा बढ़ता जला जाता है और हम कभी संतुष्ट नहीं हो पाते हैं इसलिए दिश्टर कहते हैं कि जब हम इच्छाए करना छोड़ देंगे तो हम संतुष्ट हो जाएंगे हम धनी हो जाएंगे वह संतोष ही धनी होने का प्रमान होता है It is birth, good conduct or learning, answer decisively, यह जन्म होता है, यानि कोई ब्रहामन जन्म से बनता है, अच्छे आच्रण से बनता है, या ज्ञान से बनता है, बड़ा सोच समझ को उत्तर देना है, युदिश्टर कहते हैं, उत्तर देते हैं, बर्थ and learning do not make one a ब्रहामन, युदिश्टर यह बताते हैं, युदिश्टर को उत्तर देते हैं, कि जन्म से या ज्ञान प्राप्ती से कोई ब्रहामन नहीं बनता, अगर उसका आच्रण अच्छा नहीं है, तो ब्रहामन नहीं बन सकता, गुड कंड़क्ट एलोन डच, केवल हमारा अच्छा आच्रण ही हमें ब्रहामन बनाता है, चाहे हम कितने ही विद्वान हो जाएं, कितने ही ग्यान प्राप्त कर लें, अगर हमारी आद्दें अच्छी नहीं हैं, हम दयालू नहीं हैं, हम अच्छे व्यवार नहीं करते लोगों के साथ तो हम ब्राह्मन नहीं हो सकते हैं जब तक कि हम में दूसरों के भलाई की भावना ना हो However learned a person may be He will not be a ब्राह्मन without giving up bad habits इंडिश्टर कहते हैं कि चाय मनुष्स से कितना ही ज्यानवान हो कितना ही विद्वान हो अगर उसमें बुरी आदते हैं तो वो ब्राह्मन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपनी उन बुरी आदतों को ना त्याग दे अर्थात ज्यान या जन्म से कोई ब्राह्मन नहीं होता है अच्छे आच्रण से अच्छे व्यवार से ही कोई मनुस्य ब्राह्मन अत्य को प्राप्त होता है तब ही वो ब्राह्मन बन सकता है Even though may be learned in for vidage चाहे वो चारों वेदों का ज्याता क्यों ना हो A man of bad conduct falls to a lower class चारों वेदों का ज्याता होते हुए भी अगर मनुस्य की आदिते अच्छे नहीं है तो वो निम्न सरेनी का ही व्यक्ति होता है वो शोद्र सरेनी का ही व्यक्ति होता है What is the greatest wonder in the world? अब एक्ष पूछते हैं कि सबसे बड़ा आश्चरिये क्या है Every day man sea creatures depart to yams kingdom इडिश्टर उत्तर देते हैं कि मनुस्य रोज आना प्राणियों को यमलोग जाते हुए देखता है Depart कहते हैं प्रस्थान करना But creatures माने प्राणी, जीवित प्राणी तो कहते हैं मनुस्य रोज इतने ही जीवित प्राणियों को मरते हुए देखता है यानि यह हम लोग की तरफ प्रस्थान करते हुए देखता है And yet those who remain want to live forever और फिर भी मनुस्य सोचता है कि मैं तो हमेशा ऐसे ही अमर रहूँगा This truly is the greatest wonder यही वास्तव हमें सबसब्रा आश्चरिय है कि हम यह भूल जाते हैं जिसने जनम लिया है एक दिन उसकी भी मरत्यु हवश्य होनी है Thus the yaks put many questions and you just answered them all जिष्टर ये यक्ष ने सवाल पूछे और ये दिष्टर ने सबका उत्तर दिया In the end the yaks asked o king One of your dead brothers can now be revived Who do you want to come back to life और आखिर में यक्ष ने पूछा कि हो रजा तुम्हारे इन मरे हुए भाईयों मैंसे मैं किसी एक को पुनर जीवित कर सकता हूँ वो कौन सा भाई है जिसे आप पुनर जीवित करना चाहेंगे वो मुझे बताया It took yudhishtar a moment to think Yudhishtar को सोचने में केवल एक पल लगा एक छण का टाइम लगा युदिश्टा ने एक पल सोचने के बाद कहा कि मैं चाहूंगा घटा जैसे चहरे वाला कमल जैसी आखोंवाला चोड़ी छाती लंबे भुजाओं वाला नकुल जो एक आपनूस के पेड़ की तरह पड़ा हुआ है जीवित होना चाहिए दयक स्वाजपलीट अधिस एक आश्क युदिश्टा युदिश्टा के इस उत्तर से युदिश्टा बहुत प्रेशन हुआ और युदिश्टा ने युदिश्टा से पर पूचा युदिश्टा की आपने भीम के मुकाबले नकुल का चैन क्यों किया नकुल को क्यों चुना क्योंकि भीम में तो 16,000 आतियों का बल है I have heard that भीम is most dear to you और मैंने ये भी सुना के भीम आपको बहुत प्यारा है उसे आप बहुत ज़्यादे प्यार करते है and why do not Arjuna whose strength in arms is your protection और आपने Arjuna को क्यों नहीं चुना जिसके भजाओं के शक्ति से आपके सरक्षा होती है tell me why you choose nakula rather than either of these two आप मुझे बताएं के इन दोनों के मुकाबले में इन दोनों की अपक्षा आपने नकुल को क्यों चुना इदिष्टे रप्लाइट इदिष्टे नोक्तर दिया ओयक्ष धर्म is the only shield of man not Bhima और Arjuna कहें यक्ष मनुष्टे की जो सरक्षा करते हैं वो धर्म करता है ना कि Arjuna और Bhima if dharm is given up man will be ruined अगर धर्म को छोड़ दिया जाता है तो मन उससे विनाष्ट हो जाता है उस विनाष्ट को प्राप्त हो जाता है कुंति और माद्री वर two wives of my father कुंति और माद्री मेरे पिता की दो पत्निया थी I am alive a son of कुंति कुंति का मैं एक पुत्र जीवित हूं and so she is not completely brevet इसलिए वो पूरी तरह दुखी नहीं है brevet means शोक्षण संतप्त होना दुखी होना in order that the scales of justice may be even और ज्याय का पलरा एक समान रहे ज्याय में कहीं कोई कमी न हो इसलिए I ask that Madri's son Nikul may revive इसलिए मैंने ज्याय को ध्यान में रखते हुए यह इच्छा व्यक्त की है कि मेरे भाई Nikul को पने जीवित कर दिया जाए अच्छा बच्चो आज के लिए इतना ही शेस जो आपका chapter रहे गा है वो अगली class में लेंगे और अब आप से सिर्फ मुझे ही कहना है कि आप इसके जो hard meanings मैंने लिखवाए हैं उन्हें और अपनी copy में लिख लें इसे दुबारा revise कर लें और अगली class में मिलते हैं नमस्कार प्यारे बच्चो पिछली class में जब हमने chapter बंद किया था उस समय यक्ष ने नकुल योदिश्टिर से आखरी प्रेशन ये पूछा था कि उन्होंने अर्जुन और भीम के मगाबले नकुल को क्यो चुना जबकि नकुल इतना शक्तिशाली भी नहीं है तो योदिश्टिर ने यक्ष को ये प्रेशन का उत्तरिय दिया था कि मेरी कुंती और माद्री दो माताए हैं और न्याय की भावना के अनुसार दोनों का एक एक पत्तर जीवित रहना चाहिए इसलिए मैंने नकुल को चुना अब हम आगे बढ़ते हैं आप लोग जिनके पास किताबे हैं वो किताबे खुल लें और जिनके पास नहीं है वो दी गई वीडियो के अन्तमें जो हम देंगे उस में उस चैप्टर को रिवाईज कर लेंगे और देख लेंगे देयक्ष वाज मोश्ट प्लीज विद युदिष्टराज इंपार्शलिटी और ग्रांटेड देट अल इस ब्रोदर्स वोड कम बैक तो लाइफ यक्ष युदिष्टर की इस निस्पक्षता से बहुत प्रसंद हुए और उन्होंने युदिष्टर के सारे भाईयों को पुनरजीवित करने की इच्छा व्यक्त की और उन्हों एक पुरसकार के रूप में उनके सारे भाईयों को पुनरजीवित कर दिया. It was Yama, the Lord of Death. ये जो यक्ष थे, ये वास्तव में Yamraj थे, जो मृत्यों के दे होता है, who had taken the form of the yaksh, so that he might see, disturb and test him. Yamraj ने इसलिए यक्ष का रूप लिया था, जिससे कि वो युदिश्टर को देख सकें, परक सकें और उनकी परक्षा ले सकें. He embraced Yudhishtra and blessed him. Embrashed कहते हैं, आलिंगन में लेना, गले से लगाना, और blessed माने आशिरवाद दिया. Yamraj ने युदिश्टर को अपने गले से लगा लिया, और उन्हें आशिरवाद दिया, then he disappeared. और उसके बाद वो वहां से गायब हो गए, निराकार हो गए. ये आपका चैप्टर था, The Enchanted Pool, इसके हिंदी आपको समझ आगी होगी, नहीं आई होगी, तो आप दोनों वीडियो, जो पहला वीडियो था वो, और ये जोड के आप इसे देख सकते हैं, और अपनी नॉट्बुक्स में नॉट्ट कर सकते हैं. अब हम इसके question और answer लेंगे, उन्हें आप देख ले, chapter wise, और उन्हें करें, जो वीडियो में आपको दिये गए, exercise दी जाएगी, उन्हें करने की कोशिश करें, नहीं होते हैं, तो अगली वीडियो में हम आपको question answer का solution, उनके answer देंगे. तो बच्चों, यह आपका chapter था, जो पूरा हो चुका है. मुझा ऐसा है, आपकी समझ माया होगा, और मेरा यह आप से अनुरोध है, कि आप इसे revise कर लें, और इसकी हिंदी जो आपको बताएगी है, उसे इपनी notebook में भी उतार लें, जिससे कि आप इसे जरुत पढ़ने पर बार-बार पढ़ सकें. अब हम इसकी exercise करेंगे, exercise के लिए जिन बच्चों के पास पुस्तकें नहीं है, उसकी हम वीडियो अपलोड कर रहे हैं, उसमें से वो से देख सकते हैं, इसके answer ढोड़ें और अपनी notebook में लिखेंगें, जिन बच्चों को answer नहीं लिख पाते हैं, अगली वीडियो में हम इनके answer देंगे, उनसे वो verify कर सकते हैं, या उससे वो उनसे याद भी कर सकते हैं, अपनी notebook में लिख सकते हैं, तो ठीक है, अब आप अगली वीडियो का इंतियार करें, और इसे अपनी तैयारी करें, जिससे के आपके कोई नुक्सान पढ़ाई का ना हो, थेंक्यू. झाल प्यारे बच्चो, गॉड मॉर्निंग, पिछली क्लास में हमारा चैप्टर पूरा हो चुका है, आज हम अपनी एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे, आप अपने कॉपी और पैनले लें, और जो मैं कुश्चन और आंस्वर बोलता हूं, उन्हें अपनी नॉट बुक में नॉट करते चले जाएं, हमारे चैप्टर का पहला पैसेज है, युदिष्ठिर वेटेट फॉर डॉट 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 लास्ट वर्ड से हैं, इस पैसेज में से एक कुश्चन होंगे, और इन्हें के हम आपको आंसर लिखवाएंगे, पहला कुश्चन है, वाट हैड दा ब्रॉदर्स अफ युदिष्ठिर गॉन इन सर्च अफॉफ, युदिष्ठिर के भाई, किस चीज की, किस वस्तू की तलास में गई थे, तो इसका उत्तर है, युदिष्ठिर's brothers had gone in search of water, युदिष्ठिर's brothers had gone in search of water, आर आम से लिखले, दूसरा, कुश्यन है, युदिष्ठिर को किस बात कब है था, कि मेरे भाईयों के साथ किस बात से उड़र हुए थे, तो इसका आंस्वर है, युदिष्ठिर's fear that his brothers might have fallen in trouble, युदिष्ठिर को इस बात का डर था, कि मेरे भाईयों के सामने कोई समस्या तो नहीं आ गी है, लोग किसी मुसीविवत में तो नहीं फस गए हैं, युदिष्ठिर ने क्या किया, युदिष्ठिर गेव अप वेटिंग और इस बात से बात से बात से बात समस्या तो नहीं प्रतिक्षा करनी बंद करनी, छोड़ दी और वो अपने भाईयों और तालाब की खोज में चल पड़े. चोथा प्रस्त, वाट इडिष्ठिर डू वेन युदिष्ठिर ने अपने भाईयों को वहां मरत पड़े हुए देखा, लेते हुए देखा तो अनों में क्या किया? एक बार फेर शुनने? वेन युदिष्ठिर ने अपने भाईयों को ऐसी हालत माँ पड़े हुए देखा, तो वो उस दुख को सहन नहीं कर सके और वने जोड से रोना शुरू कर दिया. हमारा दूसरा पैसेज है, उसके पहले सब्दे है, ही टॉस्ट दा फेसेज, डॉट, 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 लास्ट वर्ड, पूल बिलॉंग्स तुमी, इस पैसेज का पहला क्श्चन है, इन वाट कंदिशन दिद युदिष्ठिर फाइंद इस ब्रॉदिष्ठिर को पाईयों अपने भाई किस अवस्था में मिले, इस का आंसर है, युदिष्ठिर फाउन्द हिस ब्रोधर्स लाइग देयर लाइक फ्लेग पोल्स, दोबारा सुनले, युदिष्ठिर फाउन्द हिस ब्रोधर्स lying there like flagpoles युदिश्टिर ने अपने भाईयों को वहाँ जंडों के टांगने वाले जंडों के समान पड़े हुए देखा अगला question what did युदिश्टिर मौट युदिश्टिर ने क्या विलाप किया युदिश्टिर ने जब अपने भाईयों को इस तरह पड़े देखा तो इसका अगला आंस्वर है युदिश्टिर मौट that was this to be the end of our was just when our exile is about to end you have been taken away युदिश्टिर ने विलाप करते हुए कहा कि क्या हमारी सारी कस्म शपत सारी प्रतिग्याओं का यह यंत होना था और वो भी जब जब हमारा बनवास लगबग समाप्त होने को है तुम मुझे छोड़ के चलेगे तीसरा question what did युदिश्टिर वंडराइड to see the mighty limbs of his brothers युदिश्टिर वंडराइड to see the mighty limbs of his brothers that who could have been powerful to kill them युदिष्ठर को ये आश्चरिय हुआ अपने भाईयों को देख के इस आवस्था में कि इतना शक्ति-साली कौन हो सकता है जो मेरे इतने बल्वान भाईयों को इस तरह मारते ही हमारा चौथा सवाल है युदिष्ठर यक्ष के प्रष्णों का उत्तर दिये बिना तालाब का पानी पीने के कोशिश करते तो उनके साथ क्या होता इसका उत्तर है इसका उत्तर है इफ युदिष्ठर है ट्राइड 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 दिये बिना पानी पीने के कोशिश करते तो वो भी अपने भाईयों की तरह मर जाते इसका पांचवा कुश्चन है वाट डिट पूल बिलॉंग टू तालाब किसका था इसका उत्तर है दा पूल बिलॉंग टू यक्ष तालाब यक्ष का था हमार थीषरा पहरा है यूर ब्रोधर स्थाइड डॉट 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 आस्क्योर क्वेश्चन जा नॉट करलें अपने नॉट बॉक पे और पहरा सवाल रॉट डॉट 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 from which the above passage has been taken is the Enchanted Pool. And the name of the author is S. Rajagopalachari. इस्का दूस्वरा कुष्च्छन नहीं पेरा का? Jy closer, who was the owner of the pole? Why did the four brothers of Yudhishthira die? Who was the one of the four brothers of Yudhishthira? And why had died, Yudhishthira's four brothers? This is the lesson of yagshya. The Yakshya was the owner of the pole. And Yudhishthira's brothers had died because they had not hated the Yakshya's voice. तालाब यक्ष का था और युदिष्टिर के चारों भाई इसलिए मर गए थे क्योंकि उन्होंने यक्ष की आवाज पर धान नहीं दिया था उसके शब्दों को नहीं सुना था हमारा चोथा पैसेज दा वोईस पुट क्षेशन्स डॉटेट रिजल्ट ऑफ कुड कंड़क्ट इसका पहला क्षेशन वाट रेस्क्यूज मैं इंडेंजर खत्रे के समय मनुस्य की रक्षा कौन करता है मनुस्य का बचाओ कौन करता है इसका उत्तर है दा करेज और एसक्यूज मैं इंडेंजर खत्रे में सहसी मनुष्य की रक्षा करता है यदि किसी भी मुश्किल में किसी भी कठनाई में मनुष्य अपनी हिम्मत नहीं हारता है तो उन कठनाईयों से वो पार हो जाता है it means the courage, rescue man in danger दूसरा सवाल what is swifter than the wind हवा से भी तीवर गती किसकी है इसका उत्तर है the mind is swifter than the wind हवा से भी तेज गती मस्तिस्क की है हवा बहुत तेज चलती है लेकिन हवारा मस्तिस्क उससे भी तेज गती से कहीं से भी कहीं पहुँच सकता है हमारे विचार कभी भी पल भर में कहीं से कहीं पहुँच सकते हैं इसलिए का जाता है The mind is swifter than the wind तीसरा सवाल What is more fitted than a dry straw? एक सूखे तिनके से भी ज्यादा मुर्जाया हुआ क्या है? इसका उत्तर है A sorrow is cried, strike in heart Is more fitted than a dry straw एक दुख से मुर्जाया हुआ दिल सूखे तिनके से भी ज्यादा कमजोर होता है एक दुख से भरा हुआ दिल सूखे तिनके से भी ज्यादा मुर्जाया हुआ होता है चौथा Who is the friend of one who stays at home? जब कोई घर पे रहता है तो उसका मित्र सबसे अच्छा कौन होता है? इसका उत्तर है The wife is the friend of one who stays at home जो व्यक्ति घर पे होता है उसका सब सच्छा मित्र उसकी पत्नी होती है पाच्छा क्वेश्चन जो यक्ष्ण ने किया था What is happiness? खुशी क्या है? प्रसंता क्या है? इसका उत्तर Happiness is the result of good conduct प्रसंता अच्छे आच्रण का परिणाम है जब हम अच्छे आच्रण करते हैं अच्छा विवार करते हैं तभी हमें प्रसंता उसके result के रूप में उसके परिणाम के रूप में प्राप्त होती है पाच्छा What is that? dots Is the greatest wonder पहला question है What is that by giving up a man becomes loved by all वो क्या है जिसके छोड़ देने से मनुष्य से सबका प्रिय हो जाता है तो इसका उत्तर है Pride That is pride By giving up which a man becomes loved by all येदि हम घमन छोड़ देते तो हम सबके प्रिय हो जाते Question number two What is the loss which yields joy not sorrow वो कौन सा नुक्सान है या क्या वस्तु है जिसके छोड़ देने से जिसके खो जाने से हमारी हानी नहीं होती है या वो कौन सी हानी है जिसके होने से हमें खुशी प्राप्त होती है तो इसका उत्तर है Anger अगर हमारा गुश्सा खो जाता है हम गुश्सा छोड़ देते तो हमें खुशी प्राप्त होती है Anger is the loss which yields joy and not sorrow दुबारा ध्यान कर लें दुबारा सुन लें Anger is the loss अगर is the loss which yields joy not sorrow क्रोध के खो जाने से हमें खुशी प्राप्त होती है दुख नहीं तीसर सवाल what makes one a real Brahman किसी व्यक्ति को वास्त्विक ब्राप्त कौन बनाता है इसका उत्तर है a good conduct makes a man real Brahman एक अच्छा आचरण ही मनुस्य को सच्चा ब्राप्त बनाता है हमारा अगला पैरा है पैरा शिक्स दस द यक्ष पुट dot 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 दन आइदर आफ दिटो पहला क्वेश्चन how many questions did यक्ष आच्छ आच्छ and how many of them did यदिष्टर आंस्वर्ड यक्ष ने कितने क्वेश्चन पूछे और यदिष्टर ने कितने questions का उत्तर दिया इसका उत्तर है यक्ष आच्छ आच्ड मैनी questions and यदिष्टर आंस्वर्ड आउट आफ अल अब दें यक्ष ने भहुत सारे प्रशन पूछे और युदिष्ठर ने उन समी का उत्तर दिया दोस्रा सवाल दिए युदिष्ठर answer the questions of the yaksh satisfactorily क्या युदिष्ठर ने yaksh ke sabhi प्रशनों का संतोज जनक उत्तर दिया तो इसका उत्तर है yes Yudhishtir answered all of the questions of yaksh satisfactorily yaksh ke sabhi प्रशनों का yudhishtर ने तीसरा सवाल, विच ब्रोदर दिद युदिष्टिर चूज तो बी अलाइव, देस्क्राइब इस अप्यरेंस, युदिष्टिर ने कौन से भाई को बनर जीवित कराने के लिए चुना और उसकी आकृति कावाणन कीजिए। तो युदिष्टिर चूज नखूज नकूल तो बी अलाइव, युदिष्टिर चूज नकूल तो बी अलाइव, ही वाज बाईब इस निजिए। Q4. What did yaksh ask Yudhishthir about his choice? Yaksh ने Yudhishthir के चुनाओ के विसे में क्या पूछा? The yaksh asks Yudhishthir, why did you choose Nakul in preference to Bhim who had the strength of 16,000 elephants and he is the most dear to you? तुमने भीम के मुकाबले Nikul को क्यों चुना? जबकि उसमें 16,000 रातियों का बल है और वो तुमें सबसे ज़्यादा प्रियेभी है. अगला question, who had taken form of yaksh and why? यaksh का रूप किस ने लिया था और क्यों लिया था? इसका उत्तर है एटवाज यम. The Lord of Death, who has taken the form of yaksh to see yudhishthar and test him? पांचुवा question है, who had the strength of 16,000 elephants? शोले हजार हातियों की बल की शक्ति किस में थी? इसका उत्तर है, भीम had the strength of 16,000 elephants. शोले हजार हातियों की शक्ति भीम में थी. हमारा अगला पैरा है, पैरा नंबर साथ. ओयक्ष, dot dot dot, then he disappeared. इसका पहला सवाल है, what is the shield of man? मनुष्य का सोरक्षा कवच क्या है? इसका उत्तर है, धर्म is the shield of man. धर्म ही मनुष्य का सोरक्षा कवच है. दूसरा प्रेशन, according to Yudhishtir, when can man be ruined? Yudhishtir के अनुसार, मनुष्य को कब प्राप्त होता है. इसका अन्सवर है, according to Yudhishtir, if धर्म is given up, man will be ruined. यदि धर्म को छोड़ते जाए, तो मनुष्य को प्राप्त हो जाता है. Q3. Why did Yudhishtir ask the yaks to bring Nakul back to life? Yudhishtir ने yaks से Nakul को पुरर जीवित करने के लिए क्यों कहा? इसका उत्तर है, Yudhishtir wanted to follow the justice by reviving Nakul, the son of Madri. Yudhishtir, Nakul को पुरर जीवित कराकर न्याय का अनुसराण करना चाहते थे. Q4. What quality of Yudhishtira pleased the yaks most? How did he rewarded him for that? Q4. Yudhishtir के किस गुर्ण ने yaks को बहुत जादा प्रभावित किया, सबसे जादा प्रभावित किया, और उसके मदले में उसने Yudhishtir को क्या प्रशकार दिया? इसका उत्तर है, Yudhishtir's impartiality pleased the yaks most. So yaks rewarded him by reviving his all-dead brothers. Q4. Yudhishtir की निस्पक्षिता ने yaks को सबसे जादा प्रभावित किया, और प्रशकार स्वरूप उसने उसके सभी भाईयों को पुरण जीवित कर दिया. Q5. Who had taken the form of yaks and by? Yaks का रूप किसी ने लिया था और क्यों? इसका उत्तर? It was Yum, the lord of death. Who has taken the form of yaks to see Yudhishtir and test him? Yaks का रूप यम ने लिया था जो म्रत्यों के देवता होते हैं, क्योंकि वो Yudhishtir को देखना चाहते थे और उनकी परिख्षा भी लेना चाहते थे. Q6. Which word in the passage have been synonyms of the following words? जो नीचे शब्द दिये गए हैं, इन्हें समाना अर्थी शब्द इस पैसेज में से ढूंड़िये. पहला शब्द प्रोटेक्शन, प्रोटेक्शन का समाना synonym है shield, दोजरा शब्द दैस्ट्रोइड, दैस्ट्रोइड का synonym है ruined. और यह हमारे comprehension पूरा हो गया है, अब हम अगली क्लास में long answers करेंगे, तब तक के लिए धन्दवान. Dear students, इसली क्लास में हमने comprehension पूरा कर लिया है, आज हम long answer type questions करेंगे, आप अपना pen और notebook निकाल ले, और मैं आपको question और answer बोलता हूँ, आपने note करते चले जाए, अपने notebook में लिख ले और याद कर ले, ठीक है, आप अपने copy pen ले ले, Let us start our question and answers. हमारा पहला question है, वाज यक्ष? Why did Yama take in the form of Yaksha? What questions did he ask Yudhishthira? इसक आप अंस्वर है, Yaksha पाज Yama, the Lord of Death. He had taken the form of Yaksha to see and test Yudhishthar. इस question में question जोड़े गए इसके तीन पार्ट पहला पार्ट है हुआ यक्षा जो हम आंस्वर दे चुके यक्षा वाज यम, the lord of death इसका दूसरा पार्ट है why had यम taken the form of यक्ष यम ने यक्ष का रूप क्यों लिया, इसका उत्तर है जो हम आपको लिखवा चुके he had taken the form of यक्षा to see and test युदिष्ठर, के वो युदिष्ठर को देखना चाहता था और उनकी परिक्षा भी लेना चाहता था और इसका चौथा पार्ट है, तीसरा पार्ट है what questions did he ask युदिष्ठर, उसने युदिष्ठर से कौन से प्रशनी पूचे, जो प्रशनी पूचे उनने अभम नीचे बोलते है some of them he asked युदिष्ठर many questions, some of them are as following number a, what rescues man in danger b, by the studies of which science does man become wise c, what is swifter than the wind d, what is more faded than a dried straw e, what befriends a traveler f, who is the friend of one who stays at home g, who accompanies a man in death h, which is the biggest vessel i, what is happiness j, what makes a real brahman, and many more other questions यक्ष आस्क युदिष्ट्रा ये आपके पहले सवाल का उत्तर था आशा है आपने नौट कर लिया होगा अब हम दूसरा क्ष्चिन लेक्ते है दूसरा क्ष्चिन है ये तुस्ट। अजिष्ट्रा क्ष्चिन है उपस्ट्रा ये लिवधि अच्डिभाधे रिव्या का पुद्ड़्स् सब्सक्रेख का लिवधिर्स ऑ राइट तु तु रिंक वाटे सो यक्ष गीर्ट देम आल और दे वर लाइंग इड़ नियर दी पौर्ल यह हमारा दूसरे क्वेस्टिन का उत्टर था अम थीसरा क्वेस्टिन देते हैं तिसरा क्वेश्टन है, How did the Yaksh reward Yudhishthira and Fai? Yaksh ने Yudhishthira को पुरश्कृत क्यों किया और किस तरह किया? इसका आंस्वर Yaksh was pleased by Yudhishthira's answers so he became ready to revive one of his brother of his choice Yudhishthira choose Nakul the son of Madri because he the son of Kunti was alive so Kunti was not completely bereaved in order to keep the skills of justice even he wanted to revive Madri's son Nakula thus Yudhishthira's impartiality pleased the Yaksh most and therefore Yaksh rewarded him by reviving his all-dead brothers यह हमारे तीसरे क्वेश्टन का उत्तर था क्वेश्टन नूम्बर 4 Give a character a sketch of Yudhishthira इसमें Yudhishthira की चरित्र की विशेश्टा है पूछी किया? आप नूट कर लें The character sketch of Yudhishthira is given below Number 1 Eldest brothers Yudhishthira was the eldest of all Pandavas They were five in all They had been living in exile The second 11th brother Yudhishthira loved his brothers most When he saw them lying dead He could not restrain his separation He cried loudly and more Number 3 Brave and intelligent Yudhishthira was brave to face any situation He was very intelligent also He answered all questions asked by Yaksha patiently and satisfactorily Number 4 Lover of justice Yudhishthira loved justice very much He, Kuntij's son was alive But Madri's both sons were dead So he choose Nakula to be revived So that the scale of justice should be even These are the main features of his character Now we have short answer type questions You can write Question number 1 What doubts came in the mind of Yudhishthira When his brothers did not return? When his brothers did not return? He doubted, he noted, start Can they have been subjected to a curse? Or are they still wandering in search of water? Can they have fainted or died of thirst? Question mark and inverted comma closed Question number 2 Where did Yudhishthira go and why? Answer Yudhishthira went to the forest In the direction of his brothers In the direction of his brothers Had gone Because he wanted to find them Yudhishthira In the direction of his brothers Question number 3 Describe the way on which Yudhishthira proceeded Yudhishthira went to the direction of his brothers The way on which Yudhishthira went Was through the forest full of white bears Spotted deer And big forest birds Question number 4 What did Yudhishthira think about his brothers And what he had done? Yudhishthira What did Yudhishthira think about his brothers? He did what they thought about his brothers They thought about his brothers They were taken away Just when their exile was out Yudhishthira thought about his brothers लेगे जब हुमारा बनवास खत्म होने वाला है। He wondered who could have been powerful enough to kill them. उरहने ये भी आश्चरी हुआ कि मेरे इतनी शक्ति शाली भाईयों को मारने का शक्ति किस्म है। This was your question number 4. Now question number 5. What did he descend into the pool? Why did he descend into the pool? What happened then? He descended into the pool to quench his overpowering thirst. He also heard the same warning of answering the question first. जब उस तालाब में पानी पीने के लिए उत्रे तो उनके साथ भी हुआ हुआ उनने वो आवाज सुनी और उस आवाज में उनसे खाया का पहले मेरे प्रस्णों का उत्तर दू तब पानी पीना. Question number 6. Whom did the pool belong to? What did he tell Yudhishtra about the death of his brothers? तालाब किसका था और उसने Yudhishtra को उनके भाईयों के भरत्य के विशय में क्या बताया? The pool belong to Yaksha. He told Yudhishtra that his brothers died because they did not heed his words and tried to drink water before answering the questions. Question number 7. How can learning be a friend to a traveler? ज्यान किसी यात्री का साथी कैसे हो सकता है? Answer Learning becomes a friend to a traveler because it alone guides a traveler about right and wrong and it is only thing that accompanies him. Question number 8. How according to Yudhishtra can a man become happy and rich? Yudhishtra के अनुसार एक व्यक्ति कैसे धनी हो सकता है और प्रसन हो सकता है? Answer According to Yudhishtra a man can become happy by his good conduct and become rich if he gives up being greedy. Question number 9. What is the greatest wonder in the world according to Yudhishtra? Yudhishtra के अनुसार विष्रु का सबसे बड़ा आश्यरिय क्या है? Everyday man see creature depart to Yamaha's kingdom and yet those who remain want to live forever? This is truly the greatest wonder in the world according to Yudhishtra. Question number 10. Whose sons were Nakul and Sehdev? Answer Nicola and Sehdev were the sons of Madri. अब हमारी व्यक्वबलेश शुरू होती है. इसमें आप कोई शब्दों के लिष्ट वर्ड्स के लिष्ट दी जाएगी, दूसरी तरफ आपको दूसरे शब्दों के लिष्ट दी जाएगी, जुन में एक दूसरे के सिनोनिम होगे, वो आपको एक दूसरे के सामने लिखने होते हैं. दूसरी लिष्ट में आप जो शब्द लिखे होंगे, वो उपर नीचे अलग बिगडे होए करम में लिखे होंगे, आपको एक शब्द के सामने सही करम में उन शब्दों को लिखना होता है, यह मैं आपको बोल देता हूँ, आप नौट कर लें. लिष्ट निमबर वन, जहां हमारे कुश्चन वार्ड है, उसके सामने आंस्वर मायेगा, पुट अप विद, दूसरा, विदाज, आंस्वर मायेगा, होली बुट अविद, सक्रेट, अंस्वर होली, वोव, प्रमाइस, नौबर टो लिख अपंड, अकूर्ड, मिस्वर्चून, इस आंस्वर्ण, और इनके जो कुश्चन्स हैं, वो लिष्ट आपके पास हम पहले वीडियो में दे चुके हैं, आप उसमें टैली कर सकते हैं, हमने केवल आपको आंस्वर दे दिया हैं, आप इने याद कर लेंगे, अब आपका अधी दिया हैं, वोकाबलरी का भी पाट फिल अपलेंग्स अफोलोंग सेंटेंसेंज, लिद दावर्ड गवंगों, वोड्स दिया हुएं, गेच्ट, प्राव्ड, स्विफ्टर देन, प्रफर्ड, अन्तेंड, इस आमन आंस्वर दिया हैं, इस आपका इंस्वर्ड, ओन दूसरे में युदिष्ठर रिफर्ड नकुल तो इस ब्रॉदर्स अधर ब्रॉदर्स अर्थाक युदिष्ठर ने अपने अन्य भाईयों के मुकाबले नकुल को ज्यादा वरियता दी थी नमबर तीन वहन्द एक्सवांड युदिष्ठर दालेटर गैस्ट वाट अपने तो इस ब्रॉदर्स नमबर चार ए मैं वीज प्रॉद अफिम्सेल्फ अफिज पोजिशन और वेल्थ इस नॉट लॉट बाई एनिबडी इसमें इसकांस और प्राउड यूज करना है और सब अब हमारा सी पार्ट वाकबलेज का श्टार्ट होता है फिल इन दे ब्लैंक्स और फोलॉविंग सेंटेंसिज विद ए सुटेबल फ्रेज जो हमें नीचे फ्रेज दी गई है उनमें से आपको सुटेबल रोट दी है और उन्हें आपको सेंटेंसिज में जो दिये गए उन पहला कुश्चेन एंट आंस्वर है वह निदिश्टर ब्रोदर्स दिड नोट रिटर्ण ही वाज फिल्ड विद ए फिलिंग अफ अन्सर इन फियर ये शब्दापका आंस्वर है फिलिंग अफ अन्सर इन फियर पहले सेंटेंस में भरा जाएगा दूसरे माप भरेंगे एइस ब्रोथ चाहिए विक्टिम तो थे एक्षाज वर्ड गाज थी पाणिवड थी पॉनिखम साभि Test को हमारा चोथा क्वेश्चन है, इसका अंसवर है, विदाउट मोबेंट इन शाउन, बिना ये लिदुले, बिना किसी आवाज की, हीज ब्रोथर्स हैद बेन, मेड अवेयर अफ़ देंजर, इसका अंसवर, मेड अवेयर अपशिय न ये फरेज, जो दीगे फ्रेजी से हैं वो हमें अपने सेंटेसेज में अपने सब्दों अपने वाक्यों में प्रियोग करनी है पहली कीप ऑन दूसरी वेंडर बाउट तीसरी लुक फॉर चौती जस्ट वैं एंड दादर इस नन अदर तैन इन हम यूज करते चलते हैं पहली कीप ऑन इस अगला वेंडर अबाउट को यूज करेंगे वायर यूज वेंडर इस लुक फॉर यूज करेंगे वायर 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 यूज करेंगे अगला नन अदर दन इसे हम यूज करेंगे यूज करेंगे can be none other than your friend. This is the end of your lesson, chapter number one, and thanks. हमने पिशली वीडियो में, अगर इन कुश्चन की किसी की समझ में नहीं आई है, तो हमने पिशली वीडियो में वो सारा एक्स्पियन किया है, सबसे पहली वीडियो में, उसे आप दुबारा देख सकते हैं, वो सब कुछ आपके सहुन में आजाएगा, ठीक है, थेंक्यू. झाल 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 प्रियशात्रो आज हम अपना दूसरा चेप्टर स्टार्ट करते हैं और उसका नाम है ए लेटर टू गॉड जिसके लेखक हैं जी ऐल फ्यूंटरस जी ऐल फ्यूंटरस का जन्म 1854 में इस्वी में हुआ था और उनकी मरत्य होई थी 1966 इस्वी में ये एक लेटिन अमरी की तक थे जो फेमस स्टोरी राइटर और एस राइटर थे इस पार्थ में एक हार्ड वर्किंग किसान एक परिश्रमी किसान की कहानी दी गई है कि किस तरह उसकी फसल और से बर्बाद हो जाती है और हो ईश्वार से मदद मांगता है और उसके लिए चिठ्थी लिखता है और पहले मैं आपको इस पार्थ की शारांस में हिंदी में ही समझाएता हूँ जिससे के आपको आगए पार्थ पढ़ने में और समझने में सुविधा रहेगी यह पार्ट एक घाटी में एक मकान से शुरू होता है, एक बड़ी घाटी में एक मकान है, जो एक छोटी सी पाहडी के उपर बना हुआ है, उसमें किसान रहता है जिसका नाम है लेंचो, उसका परिवार है और वो अपना वही खेती करता है, वही रहता है, एक दिन वो खेतों में गोमता है और उसा महसूस होता है कि अब जमीन हमारी पानी मांग रही है वारिस की बहुत ज्यादा आवशकता है और देखता है वो एक दिन अपने खेतों में गोमते हुए कि नौर्थ इस्ट से बड़े-बड़ी घटा हैं बड़े-बड़े बादल आ रहे हैं और वो जाना खा रहे होते हैं तो इसकी भविष्यवाणी बादलो कौन आपस आता हमारी भुष्चों से कहते हैं जो भूंदे हैं वास्ता में बूंदे नहीं है trillion है न udah इसे बरस रहे इं – और यह सच भी है, आप जानते होंगे, कि अगर सही समय पर वर्षा होती है, तो किसान के लिए पैसा ही वर्षता है. अब वो बड़े खुश होते हैं कि बारिस हो रही है लेकिन कुछ देर बाद वो बारिस जो है भैनगरोप लेना शुरू कर देती है और बारिस के साथ साथ ओले भी आ जाते हैं और वो ओले उसकी फसल को चौपट कर देते हैं वो किसान बड़ा परिशान होता है कि अब पूरी साल का खाना अगले अगले फसल के लिए वीज की व्यवस्था कैसे होगी उसने सुना है किसी से कि इश्वर की निगाहे सब कुछ देखती है चाहे वो हमारे मन में चुपा क्यूं नहों और वो इश्वर में उसका बहुत ज्यादा विश्वास है और यह मानता है कि मैं मदद महाऊंगा तो इश्वर मेरी मदद जरूर करेंगी और वो सारी कैलकुलेशन करके सारा हिसाब लगा के देखता है कि मुझे सौपी सोस की जरूरत है वो सौपी सोस में मैं अपना खेत भी बोसकूंगा और अगली फसल आने तक हम खाने के काम भी चला लेगी वो आने वाले संदय में सुबह सुबह रविवार को आने वाले रविवार को पोस्ट ऑफिस आता है और वहां से एक चिठी लिखके पोस्ट ऑफिस में लेटर बॉक्स में डाल देता और उस पर अड्रेस लिखा होता है तू गॉड और यह तू गॉड अड्रेस है इसे दे लेकिन उस किसान के उस इश्वास को देखके पोस्ट मास्टर बड़ा परभावित होता है और वो सोचता है कि चलो इसकी मदद कर देते हैं वो खुद और अपने साथ यह के कुछ पैसे ही कथे करते हैं और आधिये से कुछ अधिक पैसे वो इकथा कर पाते हैं एर्ड्र सुभी witness लंच्यों का और अधिया सभीप लंच्यों को जो भीजण वाला उसकी में ललाजए लिखे देते हैं गॉस्पा तो पोस्टमें जिसने निकाल आता लेस्ट इसे हैं और धेखते हैं कि जो में क्या कम किया उसे देखने बाद इसके चेहरे पर क्या रियेक्षण आते है क्या प्रतिक्रिया आती है क्या इस आश्चरिया होता है क्या पैसे मिले लिफाफे में लेकिन जब लेंचो लिफाफा खुलता है उसमों पैसे देखता है उसे बिलकुल आश्चरिया नहीं होता है वो पूरे वि लेकिन जब वो पैसों को किझता है तौुसे गुस्टा जाता है क्युंकि पैसे कम है है कि अब हो दोबारा घिळइब जाता अरूझसे पैन और पैपर मांगता है और फिर चिठी लिखता बड़े गुस्टे में क्या आपने जो पैसे भिजे थे वो कम है मेरे पूरे पैसे भेजो बचे हुए और डाक खाने के थुरू मत वेजना क्योंकि यहाँ पर सब चोर बैठे है बस यह आपके कहान यह और अब अब अपने किताब निकाल लें अपने पार्ट खोलें और पढ़ने शुरू करते हैं अब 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 आघ मांब जो बड़ी घाटी में एक चोटी सी पहाडी की चोटी पर पढ़ना हुआ है क्रेष्ट वाने चोटी एंटरवेल मेंस बहुत बड़ी घाटी घाटी वह होती है जहां जिसमें चारोज़व बड़े बड़े पहाड होते है और इसके बीच में एक सम्तल मैदान होता है उसे घाटी पोते है फ्रम दिस हाइट वन के सी दरिवर एंट फिल्ड ऑफ राइप कॉंस कॉंड़ दॉवर्वर्स अल्वेज प्रोमाईश एक गूड हर्वेस्ट और चितनी उचाई पर चोटी जैसी पाड़ी है जितनी उचाई पर उसका मकान बना हुआ है वहां से वह या कोई भी वहां से बह लेकिन अब धरती को बारिश की जरती पानी की जरती या तो एक अच्छी बारिश हो जाए या कम से कम छड़काव साथ हो ही जाए थ्राओर दे मौर्णि लेंचो वो निव इस फिल्स इंटिमेटली है द दन नथिंग अलस बट सीन दे स्काई टॉर्थ इस्ट उस दिन लेंचो ने सुबह से कुछ नहीं किया वो केवल अपने खेतों में घुमता रहा जो अपने खेतों से बहुत अच्छी तरह परचित थ जैसा कि हर कीसान होता है उससे पता होता है कि उसका खेतकर क्या मांग रहा है उसमें क्या डालना चाहिए क्या बोना चाहिए तो लेंचो नो उस दिन कुछ नहीं कि केवल नौर्थ इंश्ट में आका समें दिखता लागे कहीं कोई घटा नजर आती है बादल नजर आते हैं या नहीं आते हैं नाव वी आरेली गोइंग तो गेट सम वाटर वोमन और वो अपने पत्रे से कहता है कि स्रीमती जी शायद अब हुम कुछ पानी पा सकेंगे यानि कुछ बारिश हो सकेंगे जो बड़े लड़के थे लैंचों के वो खेतों में काम कर रहे थे और जो छोटे बच्चे थे वो घर के पास खेल रहे थे अंटिल दा वोमन कॉर्ट दैम ओल कम फोर डिनर और वो जब तक अपने अपनी जगे लगे रहे अपने अपने काम में खेलने में और खेतों में लगे रहे जब तक कि उन्हों और वो खाने के लिए आवाज नहीं लगाई तो अब अब दूरिग दा मिल देट एज लेंचो एड प्रेडिक्टिट बिग ड्रॉप्स और बिगन तो फोर और जैसा सुभे लेंचो ने भविश्यवानी की थी उन्हों जब वो खाना खा रहे थे तब भी वो भविश्यवानी उसकी सत्य सामित हुई और बड़ी बूने प आती हुई दिखाई पढ़ रही थी। अर हावा बड़ी ताजा और मीथी थी, मधूर थी। अर जो आदमी है यानि किसान, लेज जो बिना किसी कारण के केवल उस वर्षा को अपने शनीर पर नुभव करने के लिए यानि बारिश में नहने के लिए बाहर निकल गया। और जब वो वापस आया नहा के तो उसने कहा, यह जो बूंदे पढ़ रही है बारिश के यह वास्ता में बूंदे नहीं है बलकि नए सिक्के बरस रहे है। जो बड़ी बूंदे हैं वो तस सेंट की हैं और जो छोटी बूंदे हैं वो पाथ सेंट की हैं। और उसने बड़ी संतोष पूर्वक्त देखा कि उसके खेत जो मक्का के फसल से भरे हुए थे वर्षा के परदे के पीछे छुप गया थे। वर्षा के जड़ी एकनी तेज थी वर्षा इतनी तेज थी के उसके पीछे का सब कुछ छुप गया था। But suddenly a strong wind begin to blow and along with the rain very large hailstorms begin to fall. लेकिन अचानक तेज हवाय चलन शुरु हो जाते हैं और बारिस के साथ बड़े-बड़े ओले पढने शुरु हो जाते हैं। और यह जो ओले पढ़ रहे हैं यह वास्ताव में ऐसा लगता है जैसे की पैसे हो नए शिक्के हों क्योंकि उनमें सफेद जो चमक थी वर्फ की वो सिल्वर की चमक जैसी ही लगती थी। दबाइश एक्सपोजिंग देमसेल्स तु दी रहिन राइन आउट टू कलेक्ट दफ्रोजन पार्स और जो बच्चे हैं वो बाहर बारिस में निकल पड़े और ओल्यों को इकठ्था करना यानि जम्य हुए मोत्यों को जम्य हुए भर्फ के जो टुक डेते ओले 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 इकठ्था करने के लिए लगे जैसा के अपने बच्चपन में सभी करते हैं हमने भी किया आप भी करते होंगे अब गलत होने जा रहा है और मुझे आशा है कि यह जल्दी ही बंद हो जाएगा यह जल्दी ही पढ़ने बंद हो जाएगा इक घंटे तक ओले पढ़ते रहे खेत में मकान पर पहाडी पर और पूरी गाटी पर अर श्पूरी गाती जब वो बंद होए एक घंटे बाद तो खेत बिलकुल ऐसे सफेद हो रहे थे जैसे कि उन्हें नमक से डख दिया गया हो उनमें नमक बखेर दिया गया हो नोटे लीफ रिमेंड और ट्रीज पेड़ों पर कोई एक पत्ती भी बची हुई नहीं थी सब कुछ ओलों ने ज़ाड़ दिया था गिरा दिया था दक्रण वाज टोटली डेस्टोई और मक्का की जो फसल थी वो पूरी तरह बरबाद हो गई थी दा फ्लावर्स वर गॉन फ्रॉं दा प्लांट्स पॉधों से सारे फूल ज़ड़ चोके थे लैंचोज सौलवाज फिल्ड विद सैटनेस और लैंचो की जो आत्म है वो बड़ी दुख से भर गी थी उसका मन बहुत जादा दुख ही हो गया था लैंचो अपने खेत के बीच में खड़ा हुआ था और अपने बच्चों से कह रहा था वेटों से यह कह रहा था अगर टिड़िया भी आती है तो वो भी इससे कुछ ज्यादा छोड़ जाती है अपने देखी होंगी एक बड़ा सा कीड़ा होता है बहुत बड़ा सा बहुत जोर से उचलता है हरी से रंग का फसल के अनुसार वो रंग भी बदर लेता है वो तिड़िया जब आती थी वो होते थे जो दल होता था और वो पूरी फसल को चौपट कर जाते थे दाहेल है लेकिन तिड़िया शायद कुछ छोड़ दे लेकिन हो लोने तो कुछ भी नहीं छोड़ा है इस साल हमें अर आज नहीं मिलेगा वो रात बड़ी दुख बड़ी भरी थी all our work for nothing और लेंच वो सोच रहा था के हमारी जितनी मैनत थी वो सब बर्बाद हो दी there is no one who can help us और अब हमें ऐसा कोई दिखाई नहीं पढ़ रहा है जो हमारी मदद कर सके we shall all go hungry this year और इस साल तो हमें सभी को भूख हमरना पड़ेगा but in the hearts of all who lived in that solitary house in the middle of the valley there was a single hope help from God लेकिन जो लोग उस घाटी के मकान में रह रह रहे थे उनके मन में कहीं न कहीं एक उम्मीद एक आशा की किरण थी इश्वर की मदद कि हमें इश्वर से मदद जरूर मिलें don't be so upset when even though this seems like a total loss लेंचो कहता है कि आप लोग इतने परिशान मत हो हाला कि ऐसा लगता है जाए सब कुछ चौपट हो चुका है सब कुछ बर्बाद हो चुका है remember no one dies of hunger लेकिन याद रखो कि कोई भूख से नहीं मरता है अर्था अगर आदम कोई काम करता है महनत करता है तो वो कभी भूखा नहीं मरता है that's what they say no one dies of hunger ऐसा मैंने सुना है कि कोई भूख से नहीं मरता है although the night lunch you thought only of his one hope the help from God और पूरी रात लेंचो अपने उस एकलोती आशा के बारे में सोचता रहा उस उमीद के बारे में सोचता रहा जो उसे थी कि इश्वर की मदद और whose eyes as he had been instructed see everything even what is deep in one's conscious चाहे वो किसी के मन में अंदर भी छुपी होई भावना क्यों नहीं Lencho was an ox of a man Lencho वास्तो में एक बैल की तरह महनत करने वाला आजमी था working like an animal in the fields जो एक जानवर की तरह अपने केतों में काम करता था but still he knew how to write लेकिन उह जानता था कैसे लिखा जाता है उह लिखना पड़ना थोड़ा बहुत जानता था the following Sunday at Drabek he began to write a letter which he himself would carry to town and place it in the mail अगले इस रविवार को उसने सुभा सुभा एक चिथी लिखी और वो उसने खुद जाके कस्मी में गया और उसने राखाने बाव डाल दे it was nothing less than a letter to God और वो चिथी में कोई विशेश और कुछी था के वाल उसने इश्वर के नामे चथी लिखी होई थी और उसने क्या लिखा था God he wrote इश्वर if you don't help me my family and I will go hungry this year अगर तुमने हमारी मदद नहीं की तो इस वर्स मैं और मेरा परिवार भूखों मर जाएंगे I need a hundred pieces in order to sow my fields again and to live until the crop comes because the hell and storms dotted मुझे 100 pieces की बहुत जादा जवरत है जिससे की मैं अपने खेतों को फिर से बहुत सकूँ और जब तक फसल आती है जब तक हम भोजन भी प्राप्त कर सके क्योंकि ओलोंने सब कुछ मर भाज कर दिया है he wrote to God on the email address put the letter inside and still troubled went to town और जो लेटर उसने लिफा पे मेरा खा और बड़ा परिशान सा कस्वे को चला गया at the post office he placed a stamp on the letter and dropped it into the mail वहां जाका उसने किट लिया लिफापे पे लगाया और उसे letter box में डाल थिया one of the employees who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing heartily and showed him a letter to God जो दाख खाने के करम चारी थे उनमें डाकिया था जो वहां पर काम भी करवा दोता था उसमें डाख खाने में और उसने जब उन लिफापर निकाला letter box में से तो उसका address देखके वह बड़ी चोर से हसा और हसता हुए अपने बोर्स के पास अपने अफसर के पास पहुंच गया और उसे वह letter दिखाया उसने never in his career as a postman had he known that address और अपने पूरे service carrier में पूरे service time में अब से पहले उसने यह address कभी नहीं देखा था the postmaster a fat amiable fellow जो postmaster था वो एक मोटा खुश मिजाज आदमी था also broke out laughing और जब उसने यह address देखा postmaster ने तो वो भी बहुत जोर से आँसा but almost immediately he turned serious लेकिन अचानक वो गंभीर हो गया है tapping the letter on the desk commented और उसने वो चिथी मेज पर थप थपाते हुए कहा what faith I had I wish I had the faith of man who wrote this letter करें इतना विश्वास मेरी इच्छा है मेरी कामना है कि जितना किसान का विश्वास इश्वर में है काश के मेरा भी हो starting up a correspondence with God जिस विश्वास के आधार पर इसने इश्वर के साथ पत्र व्यवार करना शुरू किया है काश मेरा भी इतना विश्वास इश्वर में हो So in order to shake the writer's faith in God और उस लेख के विश्वास को डगमगाने के लिए इश्वर में से पोस्ट मास्टर के मन में एक विचार आया आंस्वर दा लेटर के इसका उत्तर देते हैं But when he opened it, it was evident that to answer he needed something more than goodwill, ink and paper लेकिन जब उसने उपे पर लिफा पकोला तो पता चला कि इस चिथी का जवाब देने के लिए केवल सद्भावना ही काफी नहीं है बलकि सद्भावना और कागज और पैन के अलावा कुछ और भी चाहिए और वो था धन पैसा But he struck to his resolution लेकिन वो अपने विचार पर जमा रहा He asked for money from his employee उसने अपने जो साती थे करमचारी थे और उनसे पूछा कि आप लोग भी कुछ पैसा इकठा करेंगे He himself gave part of his salary and several friends of his were obliged to give something for an act of charity उसने खुछ भी अपनी तनका का एक हिस्सा दिया उसने और उसके जो साथी थे जो सहयोगी थे दूसरे करमचारी जो थे उन्होंने भी भलाई के काम में हिस्सा लिया An act of charity means भलाई का पुर्ने का कारिया It was impossible for him to gather together the hundred pieces इस बाद संटेंस पर आप दुबारा धान दें It was impossible for him to gather together the hundred pieces यह together और together लगबगे की जैसा लगता है लेकिन इसका मतलब अलग अलग है यह शब्द दो अलगला एक है together यानि एकठा करना और together means एक साथ एक जगह तो it was impossible for him to gather the hundred pieces लेकिन उस पोस्ट मास्टर के लिए एक साथ एक सो रुपे एक सो पीसों सी कठा करना असम्द हो रहा है So he was able to send the farmer only a little more than half वो केवल आधे से कुछ अधिक पैसे भेजने लायक ही हो सका He put the money in an envelope address to Lencho and with them a letter containing only a single word as signature God उसने वो पैसे एक लिफापे में रखे उसलिफापे को बंद किया और उसमें केवल एक चिठी लिख दी उस पर जवाब देने कर रूप में और नाम लिख दिया from God यानि इश्वर की तरब से The following Sunday, Lencho came a bit earlier than usual to ask if there was a letter for him और आने वाले रविवार को Lencho और दिन से कुछ जल्दी ही उठ गया और वहां पोस्ट आफिस पहुच गया यह पूछने के लिए क्या उसके नाम की कोई चिठी आई है It was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster experiencing the contentment of a man who has performed a good deed He looked on from the doorway of his office जब Lencho ने वाज आके पूछा के क्या मेरे लिए कोई चिठी आई है तो उसी डाकी ने जो पहले लिए निकाल के उस पर पता देख कहा सा था उसी ने चिठी लेंचो को दे दी कहां आपकी यह चिठी आई है और वो जो postmaster था जिसने काम किया था जो उत्तर दिया था वो अपने सीट वे बैठा वो दर्वाजे में से देखना चाहरा था कि जब लेंचो चिठी खोलता है उसमें पैसे देखता है तो उसका reaction क्या होता है उस आश्चरिय होता है कि नहीं होता है लेंचो शोर्ड नॉट स्लाइटेस्ट सर्पाइज और सीइंग दावनी लेकिन लेंचो ने जरास आभी आश्चरिय नहीं दिखाया जब उसने पैसे देखे लिए पापे में बड़ विकेम एंगरी वह हैं ही कांटेट दावनी लेकिन जब लेंचो ने वो पैसे गिने तो वो गुष्ण होगा क्रोधित हो गया गॉड कुड नॉट हैव मेडे मिश्टेक उसे लगा उसे विश्वास था कि इश्वर्त को गलती कर ही नहीं सकता नॉर कुड हैव दिनाइट लेंचो वाट ही एड रिक्वेस्टेट और लेंचो से जो लेंचो ने मांगा उसे देने स भी मना नहीं कर सकता, Denied means मना करना, मना किया. Immediately Lancho went up to the window to ask for paper handing. और बड़ी तेजी से Lancho, उस चिठ्थी को पढ़ने बाद, खिटकी पगया और वहाँ जाका, उसने कागज और स्याही की दवाद मांगी. पहले जो चिठ्थियां लिखी जाती थी, वह स्याही की pen से कलम से लिखे जाती थी, जो अब तो खेर दूर-दूर चलीगी वह चीज़ें हैं ही नहीं, तो इसलिए वह पोस्ट ऑफिस की खिटकी बजा के, एंक और कागज बांगता है. On the public writing table, he started to write. और जो लिखने की table public के लिए थी, लोगों के लिए थी, उस पर जाके वह उसने लिखना सुरू कर देता है. With much wrinkling of his broken, और जो भू लिखना होता है, उसके चेहरे में बहुत जादा siluटे, उसके माथे में siluटे पढ़ जाती है, क्योंकि वह अपनी सारा गुसा, सारी भावनाओं को उस चिठ्थी में उतार देना चाहता है. Cause by the effort he had to make to express his ideas, और वो जो भावनाओं उसकी कागज पर उतर रही है, वो उसी कोशिस में उसकी भावों में, उसकी माथे पर siluटें पढ़ती है. When he finished, और जब वो चिठ्थी पूरी कर लेता है, he went to the window to buy a stamp, which he list and then affixed to the envelope with a blow of his fist. वो फर्डा खाने के खिट्गी पर जाता है, वहां से टिकेट लेता है, और उसे अपने थूप से लगा के लिफापे को चिपका देता है. यह थूप से लगाना हो जगता है का आपको महसूस हो, पहले जो चिठ्थाँ लिखी जाते थे, उन पर टिकेट लगते थे, और उन टिकेट के पीछे गम लगा होता था, गौंद लगा होता था, उसे या तो पानी से भीगो, या फिर लोग आम तर पानी होता कहां था, यहां बैठे चिट्थी लिए टिकट चिपका दिया उसका यह करते थे लोग जीप पे लगाई और चिपका दिया तो पहले यह चीजे होती थी अब चिट्थी लिखना ही बंद हो गया है ट्रीजे लेंग चिट्थी को मेल बापस आया महां से तो पोस्टमास्टर घुट उठा और उसने जाके वो मेलबाउस खोला और चिट्थी निकालके खोली its head उस चिथी में लिखा हुआ था its head means चिथी ने बताया यानि उसमें लिखा हुआ था God ईश्वर of the money that I asked for वो money वो धन जो मैंने आप से मांगा था only 70 pieces reached me उसमें से केवल 70 pieces मेरे पास पहुचे यानि मैंने 100 मांगे थे और मेरे पास केवल 70 पहुचे हैं send me the rest मेरा बचा हुआ धन यानि 30 pieces जल्दी से मेरे पास भेजो since I need it very much क्योंकि मुझे इसकी बहुत ज़्यादा आवशक्ता है but don't send it to me through the mail लेकिन ये मेरा पैसा डाक खने के द्वारा मत भेजना because the post office employees are a bunch of crooks क्योंकि डाक खने के इतने भी करमचारी है ये सारे डाकेतों का समूब बना बैठा है ठगों का जुंड बना बैठा है इसलिए मेरे पैसे डाक खने के द्वारा मत भेजना लेंच तो बच्चो ये हमारा पाट था दूसरा जो पूरा हो चुका है आशाय आपकी समझ में आ गया होगा और नहीं तो आप इस वीडियो को दुबारा देख सकते हैं समझ में आ जाएगा अगली वीडियो में हम आपको इसके क्वेश्चन आंसर कराएंगे तब तक के लिए थैंक यू प्यारे विद्यारतियों पिशली वीडियो में हमारा चैप्टर ए लेटर टू गॉड़ पूरा हो चुका है आज हम इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे आप लोग अपने नॉट्बुक्स और पैन ले ले और मेरे साथ क्वेश्चन आंसर नॉट्ट करते चले जाए ठीक है शुल vigil करते हैं मैं इसका जो पार्ट ए है जो कम्प्रियेंसन इसमें पैसेज-बेश्ट केश्चन सोथे हैं आपको एक पैसेज निया जाए गा पीपर में उसमें से आपको दो कॵेश्चन करने और जो उस पैसेज मेंसी उसका आंसरब साठ का आपको देर ठीक है मैं बोलता हूं प्रेश वाइज आप पेरा वाइज उसे लिखते चले जाए आंस्वर भी क्वेश्चन भी पहला पेरा है दा ओनली थिंग डॉट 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 फ्रेश एंड स्वीट इसमें पहला क्वेश्चन है ऑज लेंचो क्यों था और वों अपने खेतों के बारे में क्या सोचता था है लेंचो आंस्वर लिखेंगा लेंचो वाज एफार मर फार्मर ही थोट डैट अर्थ हर्थ रिक्वाइट इसे लेंचो कीसान था और वे चाहित था रोपता था जहाएभ को वर्षा की पानी की इसकांसवर, दा अल्डर बोईज वर दूइंग वर्क इन दा फिल्ड्स, एंड दा स्मॉलर वन्स वर प्लेइंग नियर दा हाउस, एंड दी वोबन कॉल देम फॉर डिनर, वो बच्चे जो ने बड़े बच्चे खेत में काम कर रहे थे, छोटे घर के पास खेल रहे थे, और उस औरक्नों ने भोजन के लिए, डिनर के लिए बुलाया था, विश्चन नमबर तीन, वाट मेट लैंचो प्रेडिक्ट टू ए रैंट फॉल, डिड इस प्रेडिक्शन प्रूव तू बिट्रू, लैंचो को भविस्यवानी करने का प्रोथ सहन कैसे मिला, और क्या उसकी प्रेडिक्शन प्रेडिक्शन प्रेडिक्ट टू बिट्रू और उसकी भविस्यवानी सही साबित हुई, पैरा टू आपका स्टार्ट होगा, पैरा टू के पहले शब्दे, इसका पहला कष्चन, इडनितिफाइड था परस्न हुए जो शब्द आप नीचे बोलूगा मैं, वो किस ने कही थे इसका आप का आंस वा लेह नहीं उसके बोले गए वर्ड से, इसका बोले गया वर्ड से, इसका आप का सथिए यहूज में है what is he talking about कोन इन बातों को इन सब्दों को कह रहा है और किस के बारे में बात कर रहा है कि वो quickly क्या पास होने की बात है answer the person is lencho जो इन बात कह रहा है and he is talking about the hailstorms वो ओलों के बारे में बात कर रहा है कि ये जल्दी ही समाप्त हो जाएगा question number two why did he look satisfied lencho संतुष्ट क्यों दिखाई पड़ रहा था इसका answer है he looked satisfied as he was sure that it would rain soon उसे विश्वास था कि जल्दी ही बारे सोने वाली है इसने वो संतुष्ट दिखाई पड़ रहा था question number three what have hailstorms been compared to ओलो की तुलना किस से की गई है इसका answer the hailstorms have been compared to the new silver coins question number four how did the hailstorms affected lancho's fields listen again how did the hailstorms affect lancho's fields ओलो ने lancho के खेच को किस तरह प्रभावित किया इसका answer the hailstorms affected the fields so much that all his crop was ruined ओलो ने इतना नुक्सान दिया इतना प्रभावित किया उसकी फसल के वो फसल बर्बाद होगी पहरा three start होता है इसके शुरू के शब्दे है it is really getting और आगे dot dot आगे आए लास्ट वाट से we have no card इसका पहला question write the name of the lesson from which the above passage has been taken who is the writer of this lesson इसका answer the name of the lesson from which the above passage has been taken is a letter to God and the name of its writer is G. L. Funtas question number two why was Lencho's salt filled with sadness Lencho की आत्मा दुखी क्यों होगी थी इसका answer है Lencho's salt was filled with sadness because his total crop was ruined in the hell store क्योंकि उसके शारी फसल वोलों से बर्बाद होगी थी इसलिए बहुत ज्यादा दुखी होगया था there are four starting words all through the night dot dot because last words लिखेंगे because the hell storms dot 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 question number one what was Lencho's problem what was his only hope Lencho की अकेली समस्या क्या थी और उसकी इकलोती उम्मीद क्या थी उसकी आशा क्या थी एक आशा की मदद क्यों उसे इश्वर से मदद मिल जाएगे question number two question number two paraphor what did Lencho think of all through the night पूरी रात Lencho क्या सोचता रहा answer Lencho thought of all through the night only of his one hope it was the help from God question number three what had Lencho learned about God Lencho को इश्वर के बारे में क्या बताया गया था इसका उत्तर Lencho had learned about God that his eyes see everything even is one's conscience Lencho को यह बताया गया था कि इश्वर की निगाह है सब कुछ देखती है जाहे हो किसी के बिलकुल अंदर मन में छुप भी बाग क्या नहापना question number four why would Lencho's family go hungry what help did he want his cancer Lencho's family would go hungry due to total loss of his crop by hailstorms he wanted 100 pesos help to sow his fields again and to feed his family until the crop comes question number five quote the words which tell you that Lencho was a hard working man वो शब्द पैसेज में से निकाली है जिन से यह पता चलता है कि लैंचो बहुत महनती व्यक्ती था answer Lencho was an ox of man इसाप कॉमाज में close कर देंगे इसाप कॉमाज में यह दुबारा सुनलें कॉमा स्टाट इनुर्ट कॉमा स्टाट Lencho was an ox of a man कॉमा these words tell that he was a hard working man यह शब्द में बताते हैं कि लैंचो बहुत ज्यादा महनती व्यक्ती था question number six why has Lencho been compared to an ox answer Lencho has been compared to an ox as he worked like an animal in his fields question number seven what did Lencho write in the letter to God and why Lencho ने अपने पत्र में इस्वर को क्या लिखा था और क्यों answer Lencho wrote in the letter to God to send him hundred pesos to sow his fields again and to feed his family until the crops come Lencho ने लेटर इसलिए लिखा था God को का उसा सौपी सोच चाहिए जिससे के वो अपने खेतों को दुबार अब हो सके और अगली फसल आने तक अपने परिवार का पालंग पोशन भी कर सके परा 5 1st words he wrote to God dot dot last words correspondence with God question number 1 who laughed heartily and why दिल खोलकर क्यों हसा और कौन हसा answer the postman laughed heartily after seeing the letter which was addressed to God for the first time क्योंकि उस डाकी ने अपने पूरी सर्विस केरियर में अपने अप्तक्की नोगरी में ये पता पहली बार देखा था इसलिए वो दिल खोलकर हसा question number 2 point out the qualities of the postmaster as described in the passage answer the postmaster was a fat and amiable fellow these are the qualities described in the given passage इसे दुबार सुन सकते the postmaster was a fat and amiable fellow these are the qualities described in the given passage question number 3 why was the postmaster surprised what did he wish for अपने अपने लिए क्या इच्छा जाहिर की थी answer the postmaster was surprised after seeing the letter which was addressed to God he wished the same faith for himself in God answer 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 हो गया इसका अब आप पहरा नंबर six लेंगे पहले शब्दे one of the employees dot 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 last words are an act of charity इसका पहला question what did the postman do when he saw the letter addressed to God what was the postmaster's reaction when he saw it जब postman ने इश्वर के नाम पत्र देखा तो उसने क्या किया और जब postmaster का reaction क्या था जब उसने इस पत्र को देखा इसका answer the postman laughed heartily when he saw the letter to God the postmaster also broke out laughing after seeing it but soon he became serious question number three why did the postmaster decided to answer the letter as did to God was it easy to do so जब postmaster ने इश्वर के नाम पत्र देखा तो उसने क्या किया और उसने उसका उत्तर देने का निश्चे क्यों किया और क्या उस पत्र का उत्तर देना आसान था इसका उत्तर हम लिखते हैं जब पत्र का जवाब देना कोई बहुत आसान नहीं था जिससे की लिखने वाले का विश्वास उस इश्वर में बना रहें लेकिन उस पत्र का जवाब देना कोई बहुत आसान नहीं था कुस्टिन , नम् advocacy की क्या जवाब यह सम्झेट रुद देना म colonial की लिख। जवर मी जवाब पत्र ज रपत्र सूपने खिक्वर हं लिख। और यह का मत्लब यह सम्झेट क्यॐं है। क्यूट लिख। आसन थ्र वकौ मीन देने था List हम फञ लिख। नमबर दो, solving doubt problem question, नमबर तीन, firm decision, तो इसमें जो पहले दिया इनोंने, the formal expression of opinion by an official meeting, यानि एक कारिया लेकी meeting में अपने बातों को सामने रखना, normally, सामने तोर पे, नमबर दो, solving doubt problem question, किसी सक को, किसी समस्या को, या किसी present को हल करना, ये resolution के meaning पूछ रहा हो, या नमबर तीन उसने दिया है, firm decision, एक द्रण निष्च है, तो इसमें पूछता है, point out the most suitable answer, इसका सबसे अच्छा उत्वर चांट ये, और इन में इसका answer है, the most suitable answer is, firm decision, ये इसका सबसे अच्छा उत्वर चांट निष्च है, जोच ने द्रण फैंसला कर लिया, आपक कर निष्च है, जोच ने द्रण फैंसला कर लिया, आपक कर निष्च है, उसने अपने साथ ये कुछ पैसे कट्टा गिया, कुछ अपनी तनखा का हिस्सा, उसने खुन भी दिया, पैरा सेवन, इसके शुरुवात के शब्दें, जोग मा अपनी किन चेंटि म किवा चो कम कर देंदिट को कुछ को किवर्द की साथ। , सु पैसको मेंड बड़क। . The postmaster बड़के अज़ंद के लिकांट व्य चैन्सवार्ट को is it. this to Lencho as the help of God question number two how much money was put in the envelope who was the envelope addressed to this answer only 70 pesos were put in the envelope and the envelope was addressed to Lencho question number three why did Lencho go to the post office next day Lencho went to the post office the next day because he was hopeful of getting some money from God which is why he went to the post office that he had no money from the question number four why did postmaster decided to answer the letter as dead to God as cancer the postmaster decided to answer the letter to God because he wanted to shake the writers faith in God question number five how did the postmaster collected collect money to be sent to Lencho again listen how did the postmaster collect money to be sent to Lencho Lencho ko pehijne ke liye postmaster nae paisa kis tarai katha kiya tha the postmaster collected money from his colleagues and he himself gave a part of his salary question number six who handed the letter to Lencho what were the feelings of the postmaster when he when the letter was being handed to Lencho Lencho ko khat kis nae diya tha aur postmaster us the postmaster was feeling the contentment of a man who has performed a good treat Lencho ko joko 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 letter dya tha wos postman nae diya tha aur postmaster is kinderai mahyasus karra utasasya bhavna aeus time thi jayesos vektichi ki hote yae joh kooi bhalai ka kama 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 kataan jiisna koi bhot akcha kama kyya ho ौr oska rizalt dekhana cha raha ho question number seven why was Lencho angry when Lencho angry when Lencho फर्स्टवर्ड्थ लेंचो शॉर्ड नोट डॉट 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 लास्टवर्ड्स बंच अफ रुप्रूक्स लेंचो इसका पहला कॉश्चन है why did Lancho not show any surprise on seeing the money why did he become why did he became angry Lancho ने पैसा देखने बाद आज चलिये व्यक्त क्यों नहीं किया और वो गुस्सा क्यों हो गया Lancho did not show any surprise on seeing the money because he had full faith in God he became angry when he saw the less money in the envelope question number two why did Lancho ask for paper ending how did he affix a stamp to the envelope his answer Lancho asked for paper ending to write a letter to God again he sent the letter to the envelope with a blow of faith question number three how much money did Lancho get Lancho को कितना पैसा मिला लिफापे में his answer Lancho got 70 pesos only in the envelope उसे केवल 70 pesos मिले question number four why did Lancho request God not to send the money through the mail his answer Lancho requested God not to send the money through the mail because according to him the post office employees were a bunch of crooks it means they were cheaters question number five point out the words in the passage which means the following passage में से वो शब्द रोंडिये जिनका मतलब नीचे वाले शब्दों से में दिखता है पहला शब्द गुरुप गुरुप का सिमिलर सिनोनिम है इस passage में दिया गया है बंच बंच माने जुण और गुरुप माने भी जुण से लुआजु दोसरा वर्ड दिया है चीटर्स का मिज्द में दिया गया हैnam को इस तरह आपका आपका कंप्रेहंशन पुरा हो गया है अब हम अभू लॉंगस टाइप केस्टीन करेंगे अटर नीच 4 ओन्सटीव सिस्तिवद में dead question number one है हमारा give briefly the story of a letter to God answer brief story of a letter to God is as following लेखें आप Lencho was a hardworking farmer the hailstorms ruined his crop he had deep faith in God so he wrote a letter to God asking him to send him 100 piscos the postmaster saw this letter and he was surprised on Lencho's faith in God he decided to help him and collected some money with the help of his colleagues and sent it to Lencho on behalf of God when Lencho found the money less he became angry and he wrote another letter to God to send him the rest money but not through the mail because the post office employees were the bunch of crook according to him यह हमारे पहले question का अंसर हो गया है question number two describe the feelings of the rain and the damage it caused in the lesson a letter to God which means to God अंसर होँ जो इसका वार्न कीजये और जो इस पार्ष में लेटर तो गॉट पार्ष में नुक्सान किया है बारिस ने उसका वार्न कीजये और या दूसरा प्रेस ने इसी में How did the hell storms affect Lencho's field? What was his single hope? ओलो ने Lencho क्या नुक्सान किया और उसकी इकलोथी उम्मीद क्या थी? इसका अंसर लिखें, Lencho was a farmer, it was needed to rain on his field. One day, big drops of rain began to fall. Lencho felt satisfied and happy after seeing the rain, but suddenly the rain changes into hell's storm. For an hour, the hail rained everywhere and ruined Lencho's crop totally. Lencho's soul was filled with sadness. He thought of his only hope, the help from God. So, he wrote a letter to God to send him 100 pesos in order to sow his fields again and to feed his family. Question number 3. Who was Lencho? Why did he write a letter to God? Who received it and what did he do? इसमें 3 questions जोड़े गएं. Who was Lencho पहला question जोड़े हैं. इसका दूसरा पार्ट, why did he write a letter to God? और इसी का तीसरा पार्ट क्योशन का, अर उसने रसी निदे पार्ट क्योशन का, अर उस पत्र को किसने रसीव किया और उसने उसके बाद क्या किया, इसकांसर, Lencho was a hardworking farmer with a large family. once the hell stop, destroys his harvest totally, nothing was left for Lencho Azins and his family. Therefore, he wrote a letter to God, requesting him for 100 pesos to send him in order to sow his fields again and to feed his family until the new crops come. The postmaster read this letter, addressed to God and decided to help him. He collected 70 pesos and sent it to Lencho on behalf of God. Q4. What kind of people were the post office employees? Was Lencho justified in calling them a bunch of pruk? Post office employees were kind and nice persons. They laughed when they saw a letter to God. After all, they became serious and collected 70 pesos and sent it to Lencho. But Lencho became angry when he found only 70 pesos in the envelope, whereas he asked God for 100 pesos. He now thinks that the post office employees had taken away 30 pesos from the envelope. So he called them a bunch of crooks. Lencho does not justify when he called them cheaters. Question number 5. Give a character sketch of the postmaster. Postmaster ka Charitra Chitran ki je. The postmaster was a fat and jolly nature person. When he saw the letter to God, he broke out laughing. For the sake of fun, he decided to answer the letter in order to shake the writer's faith in God. He decided to help the farmer in need. He collected money from his colleagues and himself gave a part of his salary. He experienced the satisfaction of a man who had done a good deed. These all are the main qualities of the postmaster. Question number 6. Give a character sketch of Lencho. Lencho. Lencho ke Charitra Chitran. Lencho was a hard working farmer. He had a deep faith in God. His fields needed water. So when rain began to fall, he felt very satisfied and happy. But with the rain, hell stones also fall in the large number and ruined his total crop. He felt worried how he would feed his family and sow his fields again. He requested God to send him 100 pesos and write a letter to God. But when he got a letter filled with money from God, he did not show any surprise as he had full faith in God. When he found the less money in the envelope, he became angry. When he got a letter again to God requesting him not to send the money through the mail. This is his character sketch. Now, let's start our short answer type question. You will give this answer in 25 words. Near about 3 or 4 lines. You will give 3 or 4 lines. Question number 1. Where was the house located? Why do you think it is called the house, not a house? यहनि मकान कहां कहां पर बना हुआ था? और इस मकान को दी हाउस क्यों कहा गया है? A house क्यों नहीं कहा गया है? The house was located on the peak of a small hill in the entire valley. It is called the house because it was the only house in the whole valley. यहनि एक छोटी सी पाड़ी के उपर बना हुआ था मकान लेंचोगा और इस लिए कहा गया है क्योंकि उस पूरी घाटी में वो अकेला मकान था. Question number 2. Now, we are really going to get some water woman. यह आपको inverted comma को क्लोज करना है? मैं फिर से बोल देता हूँ. inverted comma start करना है? Now, we are really going to get some water woman, comma क्लोज. first stop. Is Lancho sure that it is going to rain? क्ये रिए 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 और आणस्वा ले किये? Yes, Lancho is sure that it would rain. Because he had looked clouds in the north east sky. This cloud made the rain sure. Question number 3. What happened at the mealtime? What happened at the mealtime? What happened at the mealtime? At the mealtime big drops of rain began to fall. Question number 4. What object Lancho called the new coins? Why he called? Answer. Lancho called the rain drops new coins. He called it so because the rain drops would enrich the harvest. उसने बूंदों को नई सिक्के इसली कहा था. क्योंकि उनसे फसल अच्छी होती और अच्छी फसल होती तो पैसे जादे मिलते हैं. इसली उसने उनने नई पैसे कहा है. Question number 5. Why did the postman go to his boss laughing heartily? Answer. The postman went to his boss laughing heartily when he saw the strange address on the letter which was to God. Question number 6. What was the effect of the hail storm? ओलो के तूफान का क्या प्रभाव पड़ा? The hail storm destroyed the whole crops of Lancho and the flowers had also fallen from the plants. Question number 7. Why was Lancho sad? What was his only hope? Answer. Lancho was sad because the hail storm ruined his crop totally. And his only hope was the help from God. Question number 8. Why did the postman laugh at Lancho's letter? Answer. The postman laughed at Lancho's letter because it was addressed to God. Question number 9. When did Lancho receive the letter? Why did he became angry? When did Lancho receive the letter? Lancho ने पत्र कब प्राप्त किया? On the following Sunday, Lancho received the letter. आने वाले रविवार को Lancho ने पत्र प्राप्त किया? He became angry when he found less money in the envelope. और जब उसे लिफापे में कम पैसे मिले तो वो क्रोधित हो गया. Question number 10. Why should the postmaster have not allowed Lancho's letter to God to remain unanswered? इसका उत्तर, the postmaster should have not allowed Lancho's letter to God to remain unanswered because it would have shaken his faith in God. Postmaster ने Lancho के पत्र को निरुत्तर इसलिए नहीं रहने दिया कि उसका विश्वास भगवान में बना रहे उसे कोई थेस ना लगे. Question number 11. Why did Lancho describe the post office employees a bunch of crooks? Were there really a bunch of crooks? Lancho ने post office employees को bunch of crooks क्यों कहा? क्या हो वास्ता में थे? Answer. After opening the envelope he found only 70 pesos instead of 100 pesos. He thought that the postal employees has taken out his 30 pesos. So he called them a bunch of crooks. But they were not a bunch of crook indeed. Question number 12. How would you describe the post office employees? Answer. The post office employees were kind, generous and honest people. They helped a farmer in his requirement. They did not disappoint a man with utmost faith in God. यहनी उसका जो बेहद विश्वास इस्वर में था वो उसे डगमगाना नहीं चाहते थे. Question number 13. The post master watch. इसके parts अलग लग दिये. A. Number 1. Kind. A. Kind, B. Generous. C. Fund loving. D. A good worker. E. Hard working. यह उसकी qualities दिये. अब give an example in support of your answers. यह जितनी उसकी qualities बताईए. इनके समर्थन में आप अपना answer दिये. इसका answer है. The post master was kind because he realized the need of lencho. वह दयालू था क्योंकि वह lencho की आवशकता को समझता है. He was generous as he collected money for him. और वो एक दयालू आदमी था, एक उदार रिखती था क्योंकि वह lencho के लिए पैसा एकठा करता है. And gave him, and gave a part of his salary also. और अपने भी तनखा का एक हिस्सा उसे देता है. And he laughed heartily after seeing the letter. So he was a 11th person. क्योंकि वह जब उस address को देख के हसता है, तो वह एक मजाक्या व्यक्ति भी है. इस तरह इसका answer पूरा हो जयता है. And he is hard working because he collect money and he sent a letter to lencho. वह परिश्रम ही इसलिए है क्योंकि वह पैसे भी इकठे करता है उस letter को भेजता है. Question number 14. Find out the meaning of this saying. Inverted comma start. Give a dog a bad name and hang it. Inverted comma closed. इस कहावत का अर्थ मताइए, इसका मतलब क्या होता है? Who is this story has a bad name? इस कहानी में ये किसके विशे में बात कही गई है? Answer, the dog is a faithful animal but by mistake we sometimes feel that he is unfaithful and we condemn him. कुष्ता एक बहुत वफादार जानवर होता है. लेकिन कभी-कभी गलत फहमी में है हम उसे बेवफा मान लेते हैं और उसे हम मार डालते हैं या भगा देते हैं. The postmaster though generous was mistaken by lencho as a cheater. इसी तरह जो postmaster है वह बहुत दयालु वेक्ति हैं लेकिन गलत फहमी में lencho से एक ठग मान लेता है, एक लोटेरा मान लेता है. Question number 15, describe the view that could be seen from the house. उस मकान की उचाई से क्या-क्या दिखाए पड़ता है? उसे बताईए, उस द्रश्य को आप वाड़ित कीजिए. आंस्वर लिखें, one could see from the house, the river, the fields of ripe, dotted with flowers, and the valley. Question number 16, why did lencho go out when it started raining? जब वर्षा शुरू होती है, तो lencho बहर क्यों जाता है? इसका answer, Lencho went out of the house because he wanted to feel the rain on his own body. वो से शरीर पर महसूस करना चाहता है, बूंदों का आनन्द लेना चाहता है, इसलिए बहर जाता है. Question number 17, what did Lencho think throughout the night? Answer, Lencho thought all through the night only about his single hope, the help from God. Question number 18, what did Lencho write in his letter to God? Answer, Lencho wrote in his letter to God that he required 100 pesos to sow his fields again and to feed his family until the crops come. Because the hell stones has been ruined his crop, he placed the stamp on the envelope and dropped it into the mailbox. Question number 19, how did the postmaster collect money for Lencho? Answer, the postmaster collected the money for Lencho from his employees and he himself gave a part of his salary. Question number 20, how much money did Lencho need and how much did he received? उसे कितने पैसे के जुरत थी और उसे कितने पैसे मिले? His counselor, Lencho needed 100 pesos but he received only 70 pesos. Question number 21, what did Lencho write in his second letter to God? उसने अपने दूसरे पत्र में इश्वर को क्या लिखा था? Answer लिखें, in his second letter to God, Lencho wrote to send him the rest of money. But he requested God not to send the money through the mail. Because the postal employees were cheaters according to him. इसे दुबारा सुनने? In his second letter to God, Lencho wrote to send him the rest of money. But he requested God not to send the money through the mail. Because the postal employees were cheaters according to him. Question 22, what type of man was Lencho? Lencho किस्तरा गार्विदा? Answer, Lencho was a hard working man. He had utmost faith in God. He loved his family. And question number 23, why was Lencho annoyed with the postal employees? Answer, Lencho was annoyed with the postal employees. Because he thought that they had taken out the money from the envelope. ये हमारे short answer type questions पूरे हो गए. अब हम vocabulary पाते हैं. Vocabulary में आपको 5-4 सब्दों के एक लिस्ट दी जाएगी. दूसरी दरफ आपको दूसरी लिस्ट मिलेगी जिसमें वो नंबर आगे पीछे बतले होगे. आपको पहली लिस्ट के सामने B लिस्ट में से सही शब्द ढोंड के जिसका meaning एक हो. Synonym वो उसके सामने लिखना होगा. जिसका हम आपको answer दे रहे हैं. Question आप जो आपको वीडियो में दी जाएगी. किताब की जो आपको PDF मिलेगी उसमें आप देख सकते हैं. ठीक है? लिस्ट ए नमबर बन प्लेग इसकांसवर है attack. नमबर टू वर्ड प्रेडिक्ट इसकांसवर है make a forecast. नमबर थ्री कृप इसकांसवर है dishonest person. नमबर थ्री फॉर्थ draft it means covered with. नमबर दू लिस्ट मायेंगे entire it means total. draft it means covered. freely that means really. bunch that means group. लिस्ट नमबर थ्री. evident clear. solitary lonely. conscious the inner soul. crest it means peak. इसका भी पाट. fill in the blanks with the proper word as given below. the words are given a bunch of crooks, heartily, correspondence, salary. यह शब्द आपको दिये गए जिन आपको use करना है जो दिये गई खाली जगे उनमें भरना है. तो हम answer देते हैं. पहला, the postmaster laughed, sorry, the postmaster laughed heartily. नमबर दो, the government servants get salary on the first day of each month. नमबर तीम, Lencho wanted to make a correspondence with God. और नमबर चार, nowadays you can easily find a bunch of crooks everywhere. इसका part अगला शुरु होता है words का, अगले words दिये हैं, Conscience, Daybreak, Denied and Nicking. पहला, the birds chatter to welcome Daybreak. पहले उसमें यूज करेंगा आप Daybreak. दूसरा, All of his friends denied to help him. दूसरा sentence में आप यूज करेंगा, Denied. तीसरा sentence, The patient was licking his lips. नमबर चार, Always do whatever your conscience says. अब सी पाट सुरु होता है, Use the following phrases in your sentences, so as to make their meanings clear. जो phrase दी गई है, नीचे, उन्हें आप अपने शब्दों में इस तरह यूज करेंगे, जिस से उनका आर्थ भी clear हो जाए और वो प्रियूक्त हो जाए. पहले, The cyclone did not pass quickly. दूसरा, He works so hard in fields that people call him an ox of a man. Number three, There is a bunch of crooks everywhere in offices. Number four, The lawn is dotted with flowers here and there. Number five, The boys prefer to ask for a car instead of a bike. नावे डेच्च। ये हमारा chapter दोसरा, ये लेटर टुगॉड पूरा हो चुका है. अगली वीडियो में अगली चैप्टर के साथ, फिर मिलते हैं, तब तब के लिए धन्यवाद। Dear students, Welcome to our today's class. Today we are taking our next poem, The Psalm of Life. Written by H.W. Longfellow. He was an American poet, who was a famous poet of his life, and he was the first teacher of European languages. जो हमारे कविता के लेखा के, मैं आपको हिंदी में बताना चाहता हूं, उनका जन अठाएसो साथी स्वीन हुआ था, और उनके मरत्यूई थी, 1882 इस्वी में. और वो यूरूप के भासाओं के, यूरूप ये भासाओं के बहुत अच्छे अध्यापक थे, और अपने समय में बहुत famous थे. उनकी जो ये पोयम है, उस पोयम में हमें भताया गया है, कि जीवन कोई ऐस्थाई छण भंगुर नहीं है, बलकि एक भहुत गंभीर विशय है, जीवन को हमें कभी भी हलके में नहीं लेना चाहिए, एक गुंग ए जानवर की तरह अपना जीवन हमें नहीं जीना चाहिए, बलकि हर परिस्थिती से लड़ते हुए, अपने उद्दिश शेक्योड बढ़ना चाहिए, और उन पर विजए प्राप्त करनी चाहिए, इसे जीवन कहते हैं, ठीक है, अब हम पोयम पे आते हैं, आप लोग अपने किताबें खोलनें, और जिनके पास किताबें नहीं हैं, वो वीडियो में देखते रहें और पढ़ते रहें, हम explain करते चले जाएंगे, let us start, life is real, life is earnest, जीवन वास्त्युकता है और जीवन गंभीर है, and the grave is not its goal, और केवल मर जाना ही इसका उद्देश्य नहीं होता है, जिसका भावार्थ यह है, कि हम जीवन को बहुत गंभीरता से लें, यह नहीं जीए और मर गए, बलके उसका उद्देश्य निश्चत उद्देश्य होता है जो रवा में यहां जनम लेते हैं, और उस उद्देश्य को पूरा करना ही हमारे जीवन की सफलता होती है, डश्ट दावार्थ टु डश्ट रेटर्नेश्ट, वाज नॉट स्टॉकिन अफस्वार्थ, डश्ट कहते हैं धोल, आर्ट कहते हैं कला, या कारिय जो हम करते हैं, रेटर्नेश्ट मिंस वापस हो जाना, तो ऐसा नहीं है कि हम जो भी कुछ करेंगे वो सब धोल में मिल जागा और मिलता है तो मिलने दो, वो हमारा सिर्दर्द नहीं है हमें उसमें नहीं सोच रहा है हमें केवल अपना उद्देश से पूरा करना है अपना जीवन पूरा करना है हमारी आत्मा का उद्देश से यह नहीं होता हमारी जीवन का उद्देश से यह नहीं होता कि हम जियें, जन्म लें और मर जाएं, बलकि ऐसा कुछ कर जाएं, ऐसी कुछ सफलता प्राप्त कर जाएं, जिससे कि हमारे लोग हमें कुछ याद भी करें, लोगों को लगें कि हाँ, इस आदमेरे अपना जीवन जिया है, not enjoyment and not sorrow, is our destined and our way, destined and means जो पहले से निश्चित उद्देश से है, केवल खुशियां मनाना, या केवल जिन्दगी में दुख ही रहना, जीवन में दुखों का सामना करना, ये हमारे जीवन का निश्चित उद्देश से नहीं होता है, अगर हमाने बहुत ज़्यादा खुशियां मिल रही है, बहुत ज़्यादा हमारे सामने कोई परिशानी नहीं आ रही है, तो भी हमें उन खुशियों में नहीं खो जाना है, हम अपने वास्त कुद्धिष्य को धान में रखना है अपने जीवन को सफल बनाना ऐसा कुछ करना है जो समाझ के लिए, मानो जाती के लिए, प्राणी मात्र के लिए उपयोगी को या दोजी तरफ अगर हमें कोई बिल्कुल परिशानिया मिलती है जीवन में जैसा अक्सर होता है कि जो लोग आगे बढ़ना चाहते हैं उनके सामने बहुत परिशानिया आती है उन परिशानियों से भी हमें घबराना नहीं है उन दुखों में भी हमें डूब नहीं जाना है क्योंकि वो दुख भी हमें कुछ टाइम के लिए मिलते हैं जह हम आगे बढ़ेंगे हम कोशिश करेंगे हम उनका सामने करेंगे तो निश्चित रूप से उनका हम उन पर विज़ाप्राम्ट करेंगे इसलिए कि वो खुशियों में खो जाना या दुखों में डूब जाना ही हमारी जीवन का वास्तिकुद्देश से नहीं है बलकि बट टु एक्ट देट इस ट्यमोरो आने वाला हरे कल फाइंड्स अस फार्दर देन तुड़ बलकि इस तरह हमें काम करते हुए चलना है इस तरह आगे बढ़ते हुए चलना है कि हमारा हर आगे आने वाला दिन हमारे बीते हुए दिन से अच्छा हो हम कुछ और प्रोग्रेस करें दब पीछे देगे हमें लगे कि हम इस से कुछ आगे बढ़ चुके हैं कुछ और उप लब्दे प्राप्ट कर चुके हैं यह हमारे जीवन का कुछ देश्रे होना चाहिए यह हमारे जीवन का तरीका होना चाहिए In the world's broad field of battle In the work of life World's broad field of battle Field of battle कहते हैं युद्शेत्र World's broad field of battle is संसार रूपी युद्शेत्र आप लोगों ने कहानियों में सुना होगा अपने दादा दादियों से भी सुना होगा कि जीवन एक बहुत बड़ा संगार सोता है और हम इस संसार में जनम लेते तो कुछ सुधार करने के लिए कुछ उद्शे प्राप्त करने के लिए हर आदिम को यहां भेजा जाता है तो कुछ करने के लिए किसी का जीवन एक रुद्शे नहीं होता है लेकिन वो सफलता या वो उद्शे हमारे आसानी से पूरे नहीं होते है इसलिए आपका जो जीवन होगा वो इस संसार में बहुत बड़ा संगर्ष छेतर साबित हो सकता है आपको कई बार परिस्थितियों से लड़ना पड़ता है उन सब पे विजय प्राप्त करने के बाद ही आपको आपकी वास्तिक खुद्देश्य के प्राप्ती होती है आप यहां एस्थाई रूप से आए जरूर है यहां इसका मतलब है कि हम जो यहां आए है जो हमारे उम्रे 50 साल हो 100 साल हो 60 साल हो निश्चित है कि हम आए हैं हमें जाना है लेकिन उसे इतने हलके मनी लेना है कि यार चले जाएंगे जिनकी पूरी कर लेंगे हो जाएगा नहीं कि उस्टम का हमारे को उदिश्च्छ से होता है हम जब तक इस दुनिए हूँ हुँ हांके जाते हैं घडवकलिओं की तरह हमें अपना जी कुछ हमद्र बहडबकलियोंallo गूंगे रहर के module है कि जो गजर दो हमें कुछ नहीं करना है कोई हमारे सामने जिरही कटिना या के कोई हम क्या कर सकते हैं परिष्यतियां भी एढिए हरोह सखरिफ करना है और उसके साथ साथ में विजय प्राप्त करनी है और फिर आगे बढ़ना है तब ही हम अपना उद्दिश से प्राप्त कर पाएंगे और बना जीवन सफल कर पाएंगे लेट जैन बी अप एंड दूइंग तो चलिए हम खड़े होते हैं और काम करते हैं अपना विदे हाट फोर अनिफेट हाट मिन्स दिल या दिल मिन्स मन एनिफेट मिन्स हर परिश्थिती के लिए हर तरह के भाग्य के लिए हम अपने अंदर सहस्थ पैदा करना है शक्ति करनी ही है और यह इतिहास गवाह है कि जब-जब मनुस्थ्य ने ठान लिये वो किसी परिश्थिती के सामने नहीं चुका है हर कठिनाई पर मनुस्थ्य ने विजए प्राप्त किये लगातार हमेशा प्राप्ती प्राप्त करते हुए अपने प्रोग्रेस करते हुए और हमेशा अपने उद्यश्य का पीछा करते हुए पीछा करते हुए पीछा करना अपने उद्यश्य का आपने जो हमारा टार्गेट है जो हमारा गोल है उसका पीछा करते हुए learn to labor and to wait labor माने महनत करना और wait माने इंतियार तो हम महनत करना की सीख लें महनत करें और उसके परिणाम का इंतियार करें रिजल्ट का वेट करें लगातारोप लब्धियां पराप्त करते चले जाए और महनत करते चले जाए और उस महनत का परणा मानने का बड़े शांती पूर पड़े धैर्य पूर वकम प्रतिक्षा करनी इंतिजार करना भी सीखते रहें और अपने जीवन को आगे बढ़ाते रहें यही हमारी इस पोयम का उद्देश्य था यही इसका मतलब है ठीक है आशा है आपकी समझ में आया पूरी होगी है आशाय आपको समझाई होगी आज हम इसके क्वेश्चन आंसर लेंगे आप लोग अपनी नॉट्बुक्स और पैनले ले और वह साथ करें पूर्ट्री में आपको दो दो नंबर के दो क्वेश्चन आएंगे इस्टेंजा बेश्ट उसमें से आपको उनका उत्तर देना है जो चार नंबर के दो क्वेश्चन होगे और एक क्वेश्चन आपका तीन नंबर का आएगा जिसका उत्तर आपको लगबग 40 वर्ट्स में देना होगा उसमें आपको पोएम का सेंटर आइडिया पूछा जाएगा या उसके विकल्प में आपको आएंगी क आपको क्वेश्चन पूरा हो जाएगा ठीक है अब हम शुरू करते हैं दा फर्स्ट इस्टेंग जा एंड फर्स्ट वर्ड्स लाइफ इस रियल डॉट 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 इस पोकिन दस आउन इसका पहला कुश्चन है वाट इस लाइफ और वाट इस गोल क्या है वाट इस लाइफ डॉट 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 इस लाइफ डॉट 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 डॉ words spoken for the soul, question number three, what are the qualities of life, the life is real, the life is earnest, question number four, what does the poet mean by the saying, dust thou art, to dust returnest, the poet means by saying, start, dust thou art, to dust returnest, closed, it means our body is made of soil and it will mix in the soil after the death. Arthad? Our body is made of milk and after die, it will be made of milk. Question number five, what does the word dust stand for in dust and the answer, the word dust stands for, number one, earth, number two, water, number three, sky, number four, air and number five, the fire. Stranger two, Stranger two, starting words are, not enjoyment dot dot dot, further than today, last words, further than today, question number one, of Stranger two, write the name of the poem from which the above Stranger has been taken and who is the poet of the given poem? Answer, the name of the poem from which the above Stranger has been taken is the psalm of life and the name of the poet is H.W. Longfellow. Question number two, what does the poet say about the first two lines in the Stranger? Answer, in the first two lines the poet says that the goal of our life is not only to die or to be grieved or to be only happy. Question number three, what is the goal of our life? Answer, to act for our progress and prosperity is the goal of our life. Question number four, what is the meaning of destined in the Stranger? What is the meaning of destined in the Stranger? What is the Stranger? What is destined in the Stranger? What is destined in the Stranger? Answer, destined means the pre-decided aim of the life. Question number five, how should we act in our life? Answer, we should act in our life to make our future bright and happy. Question number six, pick out the remaining words in the above Stranger. This answer A, the remaining words are way and today. Stranger number three, starting words are in the world. and dot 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 dot, last words are in the strife. Question number one, what has the word been compared in the given Stranger? and what means by the word Bevoik? This Stranger means the world and the world and the world and the world and the world is compared to a broad battlefield. In this poem. And Bevoik means the temporary camp. Question number two, what does the poet want us to do? Answer, the poet wants us to struggle like a hero with the difficulties of our life. Question number three, how can we become a hero? Answer, we can become a hero by facing the struggle of life bravely. Question number four, what does the poet not want us to be? Answer, the poet does not want us to be like dump driving cattle. Question number five, point out the rhyming words in the above Stranger. Answer, the rhyming words are life and strife. Stranger, four start hotta hai. Starting words are, let us then, dot dot dot. Last words are, end to wit. Question number one, what does the poet mean by the phrase be up and doing? What do the words heart and fate mean here? Answer, by the given phrase, the poet means that we should do our work. And the word heart means courage and the word fate means result. Question number two, what do we learn from this above Stranger? Answer, according to the poet, we should learn to work hard and to wait for the result patiently. Question number three, point out the rhyming words. Answer, the rhyming words are fate and fate. Aapke Stranger based questions, puri hooghe. Aaphame appreciation based question lenge. Toh, appreciation of the poem, shurru karte hai. Question number one, what should be the aim of our life? Answer, the aim of our life should be to work hard for making a happy future. Question number two, what does the poet think about life? Answer, the poet thinks about life, that the life is real and has a pre-decided goal. Question number three, what is said about the body and soul? Answer, the poet says that the body is immortal, but the soul is immortal. The body will die one day, but the soul never dies. Question number five, what does the poet advise us? Answer, the poet advises us to face the struggle of our life bravely. Question number six, write the central idea of the poem. Poem ka central idea aap likhhenge? Answer, the poem, the psalm of life is written by H.W. Longfellow and the central idea of the poem is as following. The life is real, the life has our destined goal. The poem tells us that the life is a serious thing. It should not be wasted in joy or in sadness only. We should not be like a dumb driving cattle, but we should be a hero in our life who works hard and waits patiently for a happy future as a result of his working hard, of his labor. तो यह हमारे कुश्चन आस्वर थे दूसरी पोएम के जो पूरे हो चुके हैं, आशा है आप समझ गयोंगे, नहीं समझ आएं, वीडियो को दुबारा देखें, फिर से देखें और इसे याद कार लें. अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए, बुट बाई. Dear Students, Welcome to our today's class. Today we are starting our poetry. Our first poem is The Fountain, written by James Russell Novel. Have your books and read with me. James Russell Novel was born in 1890, and he was died in 1891. He was born in Cambridge, and was educated at Harvard University, where later he became a professor of modern languages. इस पोएम में, राइटर ने हमें, पोएट ने हमें बताया है, फवारे के प्रवर्ति के बारे में, उसकी नेचर के बारे में, उसकी जी जी विशा के बारे में. पहले तीन इस्टेंजाज में, पोएट हमें ये बताता है कि फवारा अलग-अलग तरह के रोशनी में, किस तरह अपनी चमक को बनाए रखता है, कभी भी धोमिल नहीं पड़ता है. उसके बाद, उसकी उपर की गती की तरफ, heavenward, progressive motion के प्रकाश डाला है, ये बताया है कि हमेशा फवारा जो है, उपर की तरफ, आकाश की तरफ अर्थात, उन्नती की तरफ बढ़ता रहता है. सबसे आखरी स्टेंजा में, पोएट ने ये इच्छा जाहिर की है अपनी, ये इच्छा विक्त की है, कि मेरा मन भी फुहारे की तरह ही हमेशा, fresh, changeful, और constant, and upward like the, कहा है उन्ने, कि हमारे मन भी इसी तरह होने चाहिए, जो हमेशा, ताजा, प्रसंचित, परिवर्तंशील, और इस्थिर, गंभीर, और हमेशा प्रगत्य की पत की तरफ अग्रसर होने चाहिए, ठीक है, अब हम पोएम लेते हैं, आप लोग इस्टेंजा, बाइस्टेंजा, मेरे साथ चले इन्टु दे संशाइन, फुल अफ लाइट, फुल अफ द लाइट, लीपिंग और फ्लेशिंग, फ्रम मौन तिल नाइट, इसमें पोएम बताता है, कि जो हमारा फाउंटेन है, जो फुवारा है, सूरी की रोशनी में, धूप में, परकास से भरा रहता है, उचलता रहता ह मिन्स उचलना, और फ्लेशिंग मिन्स चमकना, जहल मिलाना, तो उस रोशनी में उचलता है, और जहल मिलाता हुआ, फ्रम मौन तिल नाइट, सुबह से रात तक, जहल मिलाता रहता है, उचलता रहता है, अर्था चलता रहता है, गतिशील रहता है, ये पहला इस्टेंज हम कम हो जाता है. दिन से परकास बहुत ज्यादा होता है सोरज का. चंदरमा का प्रकास भहूत. उसके मुकाबले कम होता है. लेकिन उसमें भी क्या बता है into the moonlight चंद्रमा की रोश्णी में अर्था चांद्री में whiter than snow बर्फ से भी सफेद दिखाई पड़ता है यानि रोश्णी कम हो गी है लेकिन फौरे ने अपना अस्तित उसमें धोमिल नहीं किया है फेड आउट waving so flower like when the winds blow और जब हवा चलती है हवा चलने के साथ जैसे फूल हिलता है इस तरह उसकी पानी की धार है जो पड़ती है उपर से वो ऐसे हवा में हिलती है जो हमें फूल की तरह दिखाई पड़ती है और अब into the starlight starlight means सितारों की रोश्णी इसका मतलब सितारों की कोई रोश्णी बहुत ज़्यादा नहीं होती है अंधेरी रात होती है rushing in spray सितारों की रोश्णी में जो छोट छोटी फूहारे होती है उनके रूप में ये चलता रहता है गतिशील रहता है happy midnight, happy by day और उसके विशेष्टा क्या है कि जब दिन था तब भी वो खुश है और जब आदी रात यानि घोर अंधिकार हो गया है तब भी वो खुश है इसका मतलब हमें भी फूहारे के समान कैसी भी परिश्थिती हो चाहे हमारे पास खुशीयों की रोश्नी है चाहे परेशानियों की हमारे पास अंधकार है परेशानियों का तो भी हमें हमेशा उनका मुकाबला करना चाहिए और हमें खुश रहना चाहिए और हमेशा गतिशील रहना चाहिए ever in motion blidsum and cheery ever in motion हमेशा गतिमान हमेशा चलते हुए आगे बढ़ते हुए प्लिद्सम प्रसंद खुश और चियरी चियरी माने भी खुश आनदित यानि जहां अंत्रिक खुशी होती है तो फुरे की विशेष्था अगली बताते हुआ हमें एवर इन मोशन हमेशा गतिमान ब्लिद्सम और चियरी प्रसंद और आनदित बहुत खुश इस्टिल क्लैमिंग हेवन वाल और एक स्थिर गति से उपर की ओर आवा आकाश की ओर चड़ते हुए यानि प्रोग्रेस की तरफ बढ़ते हुए नेवर अवियरी कभी ना ठकते हु वही फॉंटेन हमेशा उपर की तरफ प्रोग्रेस करता रहता है यह आपने देखावागा पानी जब आता है नीचे से हमेशा उपर की तरफ वारे मेंसे जब निकलता है उसके बाद वो नीचे चला जाता है ग्लेड ऑफ ओल वैदर्स इस्टिल सीमिंग बैश्ट ग्लेड वाने खुश प्रसंद सब तरहे के मौसम में खुश मौसम से यहां परिष्थितियों से मतलब है का चाहे बहुत अच्छा मौसम है अर्था परिष्थितियां बहुत अनुकूल है और चाहे खराब मौसम है च इस्टिल सीमिंग बैश्ट वो हमेशा एक समान एक इस्थिर रूप में दिखाई पड़ता रहता है कभी वो अपने इस्थिरता को गंभीरता को नहीं चोड़ता है अपवार्ड और डाउनवार्ड मोशन दाइरेश्ट उसका जो फवारे का जल है जो पानी है चाहे वो पा काम मिलता है ठीक है आगे फुल अफ नेचर नतिंग केंटेम यहां नेचर मेंज प्रकृति और प्रकृति का मतलब है यहां उर्जा जीवन से भरा पुरा नेचरल एनेर्जी से भरा हुआ लबालब तो हमारा जो फवारा है वो प्राकृतिक उर्जा से प्राकृतिक शक्ति से जीवन की उर्जा से भरा हुआ है Nothing can tame कोई भी शक्ती, कोई भी परिस्थिती उसे अपने वश में नहीं कर सकती, उसकी गती को नहीं रोक सकती Change every moment, ever the same हमेशा बदलता हुआ हर्चन बदलता हुआ और फिर भी एक जैसा दिखाई देने वाला इस लाइन को आप दुबारा देखें यहाँ थोड़ा विरोधा भास आया है Changed every moment हर्चन बदलने वाला ever the same और फिर भी एक जैसा रहने वाला है तो यह थोड़ा विरोधा भास है इसका मतलब उसमें जो पानी आता है फौरे माप थोड़ा इमेज करें वो हर पल नया पानी आता रहता है पुराना पानी जाता रहता है नीचे से नाता जाया और नीचे उसमें चला गया तो वो Changeful हो गया लेकिन everything जो हमें फौरे की आकरती नजर आती है जो भी वो फूल जैसा लगता है जो उसके डिजाइन नजर आती है वो हमेशा बिल्कूल एक जैसे दिखाई पड़ती है उसमें कोई परिवर्तन नहीं होता है तो इस तरह उपर से वो बिल्कूल एक जैसा दिखाई देता है और अंदर से उसमें पानी का Change होता रहता है इसका मतलब हमें भी फवारे की तरह अपने विकास के राष्टे पर चलने के लिए परिवर्तन तो करते रहने चाहिए चाहिए हम अपने राष्टे बदल दें चाहिए हम अपने तरीके बदल दें चाहिए हम अपने प्रियास बदल दें जैसे भी हम कर रहे हैं लेकिन एवर दा सेम कॉंश्टेंट ट्रूप से हम कोशिस करते रहें उसी स्पीड से उसी तरीके से आगे बढ़ते रहें यह हमें फौरा कहता है सीजलेस एस्पायरिंग सीजलेस कंटेंट सीजलेस मिन्स निरंतर बिना रुके एस्पायरिंग माने उपर उठना इट मिन्स प्रोग्रेसिव नेचर तो कहता है कि फ्वारे की प्रिविर्टी होती है जो उसकी नेचर होती हो प्रोग्रेसिव होती है हमेशा उपर उठते रहन खेलता हुआ अच्छा प्यारा सा फ्वारा नजार आता है डार्कनेस और संशाइन दाई एलिमेंट चाय अंधे रहो, चाय धोफ हो तुम हमेशा अपने जीवन से जुड़े रहते हो अपने जीवन तुता को दिखाते रहते हो हमेशा चलते रहते हो ग्लोरियस फाउंटेन ग्लोरियस मिन शांदार कभी कहते हैं शांदार फ्वारा हे शांदार फ्वारे लेट माई हर्ट भी मेरे दिल को भी, मेरे मन को भी ऐसा ही होने दो ऐसा ही बना दो फ्रेश, चेंजफुल, कॉंस्टेंट अप्वार्ड लाइक दे फ्रेश मिन्स खुश, ताजा, चेंजफुल, परिवर्तन शील जो मैं आवर्शक्ता के अनुसार परिवर्तन भी कर सकूं क्योंकि जहां परिवर्तन नहीं होते हैं वहां विकास नहीं होते और कॉंस्टेंट मिन्स धीर, गंभीरता लिये हुए एक स्थिर रूप से बिना विचलित हुए अपने रास्ते पे अपवार्ड लाइक दी उपर की तरफ, प्रोग्रेस की तरफ बढ़ता हुआ तुम्हारी तरह ही प्रोग्रेस ही रहूं, उपर तरक्की की तरफ चलता रहूं ये हमारी पोयम थी आशा है आपको समझाई होगी, नहीं आईए, आप वीडियो दुबारा देख ले, अगली वीडियो में इसके हम question answer लेका आयेंगे, तब तक के लिए, bye, thank you प्यारे बच्चों, आज के क्लास में आपका स्वागत है पिछली क्लास में हम अपनी पोयम The Fountain कम्प्लीट कर चुके हैं, आज की क्लास में हम उसके question answer करेंगे, मैं आपको question answer बोलता हूँ, आप पे note करते चलें, और फिर उन्हें याद कर लें, ठीक है, शुरू करते हैं, आप भी शुरू करें इसमें मैं आपको यह बताने चाहूँगा, कि दो question आएंगा poetry में से आपके, पहले दो question stanza based होंगे, जो दो-दो number के आपको करने होंगे, stanza based है उसका answer होगा, दूसरा question में आपको central idea लिखना होगा, लगबग 40 words में, या उसकी जगह आपको अपनी text book में से किसी भी poem की चार line लिखनी होगी, यह आपकी choice होगी, इस तरह के आपके question आएंगे, तो अब आप अपना note box ले ले ले, तो question number मेरे साथ question answer करते चला है, पहले stranger, सबसे पहले हम comprehension लेते हैं, stranger first, starting words are into the sunshine, dots, dot dot, last words are from morning till night, इसमें पहला question है, how does the fountain appear in the sunshine, धूब में फ्वारक कैसा चमकता है, इसका answer है, the fountain appears full of light in the sunshine, आगे, दूसरा question है, what does the poet describe in the above lines, उपर की lines में, जो भी आपने पढ़ी है, जो आपके poetry में पहले इसका आप लिखेंगे, the poet describes in the above lines, that the fountain is leaping and flashing from morn till night, एक बार फिर शुनले, the fountain, in these lines, the above lines, the poet describes that the fountain is leaping and flashing from morn till night, इसमें लास्ट केस्टिन होगा, pick out the words which has the same rhythm, उसके लिए आप की जो पहला श्टेंजा है, उसमें same rhyme वाले words है, light and night, यह दोनों शब्दी स्थरे के, जो बोलने में एक जैसी धनी देते हैं, लगबग, light and night, stranger to, stranger to में हमारा शुरू के सब्दें, in the moonlight, dot dot dot, last words are, when the winds blow, इसमें आपका पहला question, how does the fountain look like in the moonlight, इसमें आप उत्तर लिखेंगे, the fountain looks like whiter than snow in the moonlight, फिर से सुने, in the moonlight, the fountain looks like snow, अगला question number two, what kind of moment does the word waving suggest, waving से किस तरह की गती का भान होता है, किस की तरफ संकेत होता है, इसका दूसरा पाट है, what is meant by the word so, used in the third line, तीसरी लाइन में जो इस दो शब्द इस्तेमाल किया गया है, उस सो का मतलब क्या है, इसका उत्तर, the word waving suggests to and fro, जो waving शब्द हमारा आया है, इस लाइन में उसका मतलब होता है, इधर और उधर, to and fro means, इधर होता है, और the so word means like, saman, so शब्द का जो मतलब है, वो है, saman, like, ठीक है, अगला, नमबर तीन, what color is the fountain in moonlight, what is the significance of the word in two, in first line, इसमें पूछता है कि चांदनी में फ्वारे का रंग कैसा होता है, दोसरा पार्ट इस question का, कि सबसे पहले जो शब्द यो जो हुआ है, into the moonlight, इसमें into का क्या मतलब है, तो इसका answer है, the color of fountain in the moonlight is whiter than snow, बर्फ से भी सफेद दिखाए देता, चांदनी रात में हो, और the word into means wrapped in, covered with, इसका मतलब है, कि into का मतलब है, लिप्टा हुआ, into the moonlight means, चांदनी में लिप्टा हुआ, चांदनी से डखाओ, जो answer के लिए रहोगा होगा, एक बार फिर सुन लें, the word waving suggests to and fro, इधर और उधर, and the word into means wrapped in, या covered with, लिप्टा हुआ या धका हुआ, ठीक है, question number four, question number four में हम चलते है, what is the effect of moonlight on the fountain, चांदनी का फुआरे पर क्या प्रभाव पढ़ता है, इसका प्रभाव ही पढ़ता है, in the moonlight, the fountain is looking whiter than snow, ठीक है, in the moonlight, the fountain is looking whiter than snow, चांदनी का फुआरे पर या प्रभाव पढ़ता है, वो बर्प से भी ज्यादा सफियन दिखाई पढ़ता है, question number five, what happens when the winds blow, क्या होता है जब हवा चलती है, इसका उत्तर है, when the winds blow, the fountain waves like a flower, when the winds blow, the fountain waves like a flower, एक फूल की तरह हो फुआरा हिलता है, stranger number three, इसके first words है, into the starlight, dot dot dot, last words are, happy by day, इसका पहला question, how do you know that the fountain is always happy, आप कैसे जानते हैं कि फूआरा हमेशा खुश रहता है, the fountain moves up and up all the time, it shows that fountain is always happy, क्योंकि फूआरा लगातार उपर की ओर चलता रहता है, यह इस बात का संकेत है, यह हमें बताता है कि फूआरा हमेशा परसन रहता है, खुश रहता है, question number two, which quality of fountain affects the poet, फूआरे की कौन सी quality, कौन सी विशेशता कभी को प्रभावित करती है, इसका उत्तर, the quality of the fountain is to be happy in all weathers, which affects the poet, हर परिस्थिती में, खुश रहने की जो फूआरे की quality है, विशेशता है, वो कभी को हमेशा परभावित करती है, question number three, what do you understand by the word spray used in the poem? इस poem में जो spray शब्द यूज किया गया है, उसका क्या आर्थ है, उससे हम क्या समझते है, answer, the word spray used in the poem tells us that the fountain spreads its happiness in all the directions, यह जो spray शब्दे, इसका यह मतलब है, कि फुवारा अपनी खुशियों को चारों दिशाओं में, सभी दिशाओं में विखेरना चाहता है, stanza four, ever in motion, dot dot dot, last words, never aviary, इसका पहला question, how does the fountain remain in motion, यह जो फुवारा है, यह किस तरह गतिमान रहता है, तो इसका आप उत्तर लिखेंगे, the fountain remains in motion, bleedsome and cheery, the fountain remains in motion, bleedsome and cheery, वो गतिमान रहते हुए, खुश और प्रसन ना जाराता है, question number two, in which direction does the fountain climb, फुवारा किश दिशा में चड़ता रहता है, इसका आप उत्तर है, the fountain climbs up to heavenward, वो हमेशा स्वर्द की तरफ, आस्मान की तरफ, आकाश की तरफ, उठता रहता है, चलता रहता है, question number three, what lesson can we learn from the constantly heavenward moving fountain, हम लगातार उपर की तरफ चलते रहने वाले प्वारे से, क्या सीख सकते हैं, तो इसका answer है, we can learn from the constantly heavenward moving fountain, that we should also work hard to achieve our goals. question number four, why has the fountain been called ever in motion, fountain को फुआरे को हमेशा गतिवान, गतिशील क्यों पोकारा गया, क्यों कहा गया है, तो इसका मतलब है, the fountain has been called ever in motion, because it never stops and moves upward every time, यह हमेशा गतिशील रहता है, हमेशा उपर की तरफ चलता रहता है, इसलिए फुआरे को ever in motion कहा गया है, question number five, describe the qualities of fountain as mentioned in the above noted estrangea, दियेगे estrangea में जो फुआरे की quality बताईगी है, जो fountain के qualities बताईगी है, उन्हें बताईए, उनका वर्ण कीजिए, तो इसका answer है, number, the main qualities of the fountain described in the above estrangea are, number one, always in motion, फुआरा हमेशा गतिशील रहता है, number two, happy and cheery, blinsome and cheery, हमेशा खुश रहता है, number three, going heavenward, हमेशा आकाश के तरफ उठता रहता है, परगती के तरफ उठता रहता है, और number four, never aviary, कभी भी थत्ता नहीं है, question number six, point out the ramming words in the above estrangea, जो एक जैसे बोलने वाले शब्दें, एक जैसे धनी वाले शब्दें उन्हें, इस stanza में से धूंड ये, तो इसमें आपका उत्तर आएगा, number one, cherry, the word, the ramming words are number one, cherry, and number two, aviary, stanza five, शुरू के शब्दे, cland of all weathers, dot dot dot, last के शब्दे, motion thy rest, एसमें question number one, what is the condition of the fountain in all weathers, सभी मौसम में, fountain की क्या इस्थिती रहती है, तो इसका आपांसवर लिखेंगे, it looks glad in all weathers, the fountain looks glad in all weathers, वो हभी हर मौसम में, प्रसन दिखाए देता है, खुश दिखाए देता है, दूसरा question, how does the fountain move, fountain for vara किस तरह गती करता है, the fountain moves upwards and downwards, for vara जो गती करता है, उपर जाता है एक बार, फिर नीचे करता है, एक बार पानी उपर जाएगा, फिर नीचे आएगा, तो इसकी गती होती है, upward and downward, question number three, what does the poet mean by the line, motion thy rest, ये जो शब्द है, motion thy rest, से poet का कभी का क्या मतलब है, the fountain never takes rest, always remain in motion, this is the meaning of the poet, by the words, motion thy rest, यानि वो गती में ही आराम करता है, कभी फ्वारा थकता नहीं है, रुपता नहीं है, हमेशा चलता रहता है, इसलिए कभी ने का है, motion thy rest, question number four, what lesson does the poet want to give you in the above stanza, ओपर वाले stanza में, poet हमें क्या सिक्षा देना चाहता है, तो इसका आन्स्वर है, the poet teaches us to be active, to achieve our goals, ठीक है, वो हमें ही शिक्षा देता है, कहमें हमेशा अपनी, जो हमारे उद्दिश हैं, उन्हें प्रूबा करने के लिए, क्रियाशील रहना चाहिए, question number five, pick out the words from the above stanza, which rhymes the same, तो इसका उत्र है, the same rhyming shab, the same rhyming words are best and rest, stanza six, first words are full of nature, dot, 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 ever the same, question number one, what do the first two lines of the given stanza mean, जो इस stanza की पहली दो लाइन है, उस में क्या कहा गया है, क्या बताया गया है, तो इसका उत्तर है, in the first two lines of the given stanza means that the fountain has natural energy to go upward, हमारा जो फवारा है, फवारे के पास प्राकृतिक शक्ती होती है, जीवन से भरा हुआ होता है, जो वो हमेशा ओपर की तरफ गती करता रहता है, question number two, what is the nature of the fountain, फवारे की प्रकृति क्या है, सुभाव क्या है, the nature of the fountain is uncontrollable, फवारे की प्रकृति हमेशा गतिमान रहने किया, जिसे कोई वश में नहीं कर सकता, वो किसी के रोपने से नहीं रोप सकता, it means the nature of the fountain is uncontrollable, question number three, what do the words change every moment, ever the same, indicate about the fountain, change every moment, ever the same, शब्दों से fountain की क्या विशेष्टा बताई गई है, तो इसका अन्सवर आप लिखेंगे, the words indicates that it always running the same, in every moment, and never changes its appearance, उसने हमेशा परिवर्तन शील और एक जैसा देखने वाला वाले को क्यों का गया है, क्योंकि वो हमेशा गतिमान रहता है, हमेशा उसमें पानी चलता रहता है, इसलिए तो उसे change every moment का है, और उसकी जो appearance है वो कभी नहीं बतलती, इसलिए उसे the same का है, question number four, how is the fountain ever the same, फ्वारा एक समान कैसे है, answer, the fountain keeps on changes every time, that looks every time the same appearance, पानी हमेशा बदलता रहता है, लेकिन उसकी जो आकरती है, वो हमेशा एक जैसे रहती है, इसलिए उसे ever the same का गया है, एक समान कती से वो पानी बदलता रहता है, चलता रहता है, इसलिए the same का है, इस चेंजा 7, शुरू के शब्दें, she is less aspiring, dot, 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 thy element, question number, first, what qualities of the fountain have been described, fountain की क्या विशेष्टा है, बताई गी है, इस कान सवर है, it always tries to go up and up, कभी ने फ्वारे की विशेष्टा ये बताईएगा, वो हमेशा उपर की तरफ ही, चलता रहता है, question number two, what are the elements of the fountain, जो fountain है, उसके मुख्य तत्व क्या है, तो इस कान सवर है, the elements of the fountain, are darkness and sunshine, फ्वारे के जो मुख्य तत्व है, वो है, या तो अंधेरा या, दोप, उन में भी वो चमकता है, अंधेरे में बचमकता है, समान रूप से चमकता रहता है, question number three, what is the nature of the fountain, फ्वारे की प्रवर्ती क्या है, what do the words, darkness and sunshine indicate, और sunshine और darkness, शब्द किस तरफ इशारा करते हैं, इसका उत्तर, the nature of the fountain is to go up without stopping, the nature of the fountain is to go up without stopping, or darkness means night, and sunshine means day, तो यह इसका उत्तर है, question number five, pick out the remaining words in the above stanza, उपर के stanza में, एक जैसे समान ध्वनी वाले सम्द रोड़िये, तो इसका उत्तर है, the remaining words in the above stanza are, content and element, इस्टेंजा एट, first words are, glorious fountain, dot dot dot, last words are, like, upward like day, question number one, why has the fountain, been addressed as glorious, फवार यह को शांदार क्यों कहा गया है, the fountain has been addressed as glorious, because it looks every time charming and goes upward, it looks charming and goes upward, क्योंकि यह हमेशा सुन्दर दिखाए देता है, और उपर चलता रहता है, इसलिए से शांदार का आगया है, हमारा question number two है, what qualities of the fountain does the poet wish to have, वो कौन सी विशेशता हैं, जिनने कभी अपना ना चाहता है, हो चाहता है, मेरे पास भी हो, तो इसका उत्तर है, क्वेशन नुम्बर three, the poet has called the fountain changeful and constant, why has he used these contradictory words for the fountain, कभी ने फ्वारे के लिए changeful, यानि परिवर्त अशील और constant यानि स्थिर, ये दो विरोधा भाजी सब्ड यूज कियें, इनका अर्थ बताई है, तो इसका उत्तर है, the mean of changeful is to be active, यानि changeful होने का मतलब है, परिवर्त अशील का मतलब है, वो फ्वारा हमेशा कतिशील रहता है, क्रियाशील रहता है, and the constant means to be in motion every time and not to change its appearance, हो हमेशा गतिमान रहता है एक सावान इस्थिती में, और अपनी आकर्थी को बदलता निये, इस से उसका मतलब एक जैसा इस्थिर से है, हमारा question number 4 है, what qualities of the fountain have been mentioned by the poet in these lines, in line में, in punctियों में, कवी ने फुवारे की क्या का विशेश्था हैं, बताईए, तो इसका उत्तर है, in these lines, the poet describes the qualities of the fountains are changeful, fresh, constant, and upward, every time, तो इसमें बताईए कवी ने, उसकी हमेशा ताज की परशनन रहना, changeful, परिवर्तन शील, constant, इस्थिर, and upward, every time, हमेशा उपर की तरफ परकतिशील रहना, question number 5, point out the rimming words in the above stanza, तो इसका उत्तराब लिखेंगे, the rimming words are be and the, यह आपका comprehension पूरा हो गया, अब अगले इसका लेते हैं, appreciation of the poem, इसमें पहला question है आपका, who is addressing and to whom in this poem, इस कवीता में कौन किसे संबोधित कर रहा है, तो इसमें answer लिखेंगे, the poet is addressing to the fountain in this poem, इसका पूरा में कवी फुवारे को संबोधित कर रहा है, question number 2, what qualities of the fountain does the poet wish to have, फुवारे की कौन सी विशिष्टाओं को कवी अपनाना चाहता है, इसका answer, the poet wish to have the qualities of the fountain are, freshness, changefulness and to be upward constantly, खुश रहना, परिवरतान सील रहना, और लगातार एक समान रूप से परगती शील रहना, question number 4, what does the poet advise us, कभी हमें क्या सलहा देता है, क्या मश्वरा देता है, तो इसका उतर है, the poet advises us, that we should also keep ourselves fresh, changeful, constant and upward like the fountain, हमें हमेशा फुवारे के समान ही, ताजा, खुश, परिवरतान सील और फुवारे के समान ही, गती शील रहना चाहिए, तो यह हमारे पहले poem के question answer थे, जो पूरे हो गए, इना आप लिख ले और याद कर ले, और बाद में फिर मिलते हैं, धन्यवाद, Dear students, Welcome to our today's class, Today we are taking our third poem, The Village Song, This poem is composed by Sarojini Naidu, Sarojini Naidu was a famous politician and poetess of modern India, She was born on 13th February 1879 at Hyderabad, She was educated in Chennai and London and Cambridge, She was a famous poetess, a very eminent poetess, and a famous nationalist, Sarojini Naidu is known as the nightingale of India, उन्होंने जो यह village song नाम की कविता लिखी है, इसमें एक मा और उसकी पुत्री का वाद समवाद की रूप में वारतलाब दिखाया गया है, जिसमें मा अपनी पुत्री से शादी की तैयारी की बातें कर रही होती है, उसे समझा रही होती है, लेकिन पुत्री का मन इन सारे बातों में बिलकुल भी नहीं है, वो बार बार अपनी वाद से जंगल में वनो में जाने की बात करती है, और इस वारतालाप में ही इस पोएम में चार स्टेंज आ रहे हैं जिसमें एक मा अपनी पुत्री से समझाने की बात करती है और दूसरी स्टेंज में पुत्री अपनी मा को उत्तर देती है आप लोग भी अपनी पुस्ते के निकाले और मेरे साथ पढ़ती चले हनी चाइल्ड हनी चाइल्ड विदर आर यू गोई प्यारी बच्ची प्यारी बच्ची तुम कहां जा रही हो किधर जा रही हो तुम अपने सारे आभुसणों को सारे जेवरों को इस चलती होई हवा में उड़ा दोगी फैंक दोगी इसका मतलब वो सारी धन दौलत जो तुम्हारी है तुम्हारे लिए है तुम्हें ही उसका उप्यूग करना है क्या तुम उस सब को छोड़के यूँ ही चली जाओगी तुम्हारी वो मा जिसने तुम्हें सोने के दाने चुगा कर खिला कर पाला है अर्थात सोने का चुगा दे कर पाला है सोने का चुगा आप लोग जानते होंगे कि चिडिया जो अपने बच्चों को घंसले में कुछ लाला के खिलाती है न बहार से जब बच्चे बहुत चो तो वोने सौने का चुगा खेला के पालते हैं, यह कहवत होती है, इसलिए वो कहती है कि जिस माने तुम्हें बहुत लाड़ प्यार से पाला है, क्या तुम उसे ऐसे ही छोड़के चली जाओगी। Would you agree with the lover who is riding forth to wed you? और तुम्हारा वो प्रेमी जो तुमसे शादी करने के लिए आ रहा है उसे भी छोड़ करें नहीं जाओगी दोसरे शब्दों में कि जो तुम्हारा प्रेमी गोडे पर यहां तुमसे शादी करने के लिए राषते में चला आ रहा है उसने तुम्हारे साथ जीने मरने के सपने देखें, जो अपना भविश्य, अपना सारा जीवन तुम्हारे साथ बिताने के लिए तैयार हो रहा है, जो अपने भविश्य के पता नहीं क्या-क्या सपने, क्या-क्या उमंगे लेकर तुम्हारे पास आ रहा है, क्या तुम उसे छोड़ते चली जाओंगी अगले स्टेंजा में उत्री जवाब देती है मदर माइन तुदा वाइड फॉरेस्ट आइंग गोईंग मेरी माँ मैं वाइड फॉरेस्ट में गने जंगल प्राकृतिक जंगल जहां कोई मनुष्य नहीं होता है में वहां जा रही हूँ में ठीक हैती है मेरी मा मैं अपनी प्रिक्रतिकी गोद्में घं़ जंगलों मैं जा रही हूं कहां? Where upon the Champa bores the Champa birds are blowing? वहाँ जहाँ चमपा की शाख्वाओं उपर चमपा की कलियां हिल रही है, चहेक रही है, चटक रही है, मैं वहाँ जा रही है। दूसरे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि वह बच्ची कहती हैं कि जहां रंग ब्रंगे फूल खिल रहे हैं रंग ब्रंगी कलियां चटक रही हैं बिल्कुल प्राकृतिक बाता वरन है मैं वहां जा रही हूँ ऐसी जगे मैं जाना चाह रही हूँ मैं वहां जा रही हूँ जहां कॉयल हूं्ट रिवर आईजिल primis क्वे क्वे हां लोटज हउन्टन क्योंकी आवाज से गूंजती हुई नदी के किनारे के टापम अ में जहां कमधनी firm कमल के फूल खिल रहे हैं मैं वहाँ जा रहे हूँ मैं वहाँ जा रहे हूँ जहां कोयल की आवाज इतनी मदुर है पक्षियों के कल रहा हूँ इतने प्यारे हैं ते वो हम सब चीज को वहाँ सब मोहित कर लेते हैं एक समोन भरी आवाज एक कोईल की सम्मोल भरी कूक जहां है और जहां बहुत रंग रंगे फूल अपनी छटा भी खिर रहे हैं कहीं कमल खिल रहे हैं कहीं कुमुद्निया खिल रही हैं मैं वहां जा रही है। The voices of the fairy folk are calling me, oh nation, वो कहती हैं कि जो परी कथाओं की आवाजें हैं आप धान से सुनो मैं वहां जा रहे हैं। और थाथ वो लड़की कहती है अपनी मा से कि मुझे परी कथाओं की आवाजें यहां की आवाजों से ज्यादा अच्छी लगती हैं। मुझे परी कथाओं की आवाजें बुला रही हैं, मुझे वहां जाना है, आप भी सुने, आपको भी वो सुनाई देगी, तो मुझे वहां जाना है। फिर मा कहती है, अपनी मेटी को फिर समझाने के कोशिस करती है और कहती है, हनी चाइल्ड, हनी चाइल्ड, दा वर्ल्ड इज फूल अ प्लेजर। प्यारी बच्ची, मेरी प्यारी बच्ची, ये संसार आनंद से भरा हुआ है, खुश्यों से भरा हुआ है। और ब्राइडल सॉंग्स और क्रेडल सॉंग्स, विवहा के गीत, शादी के गीत, और पालने के गीत अर्थात लोरियां, और सेंडल सेंटिट लेजर्स, सेंडल कहते हैं जंदन की खुश्बू। और लेजर्स कहते हैं आराम, शांती, विश्राम, फुर्शत जिसे हम कह देते हैं। तो मा कहती है कि बिटी ये दुनिया ये संसार गीतों की उमंग भरी आवाजों से, विशादी की उमंग भरी गीतों से, ममता भरी लोरियों से भरा हुआ है, और यहां सब तरह की खुश्बू, सब तरह के सुख, सुविधाय और आराम है, फिर तुम ने इसे छोड़ के क्यों जा रहे हैं, यूर ब्रैडल रॉब्स आरिंदा लूम, सिल्वर और सेफ्रोन गलॉइंग, और वो उसे फिर बताती है, कि तुमारे जो वैबाहिक पोशाक है, जो दुर्फन की पोशाक है, वो करगे पर चड़ी हुई है, हत करगे पर चड़ी हुई है, यानि जुलाहे करते थे, करगासा होता था, अलग तरह के मशीनरी होती थी, उस पर तयार होते थे, तो मा बताती है, बैटी, तेरी पोशाक बहुत प्यारी, जिसमें चांदी जैसी चमक है, केसरिया रंग है, जो प्यार का प्रतीक होता है, इतनी प्यारी पोशाक तेरी तयार हो रही है, द पर तयार हो रहे हैं चूलों पर तयार हो रहे हैं तो फिर उसकी उत्री बिट या जवाब देती है जो कहती है कि ये तुम्हारे वैवाहिगीत ये तुम्हारे लोरियां आखिर में दुख की धुन बन जाने वाली हैं इन सबका जो आगे जाके परिवर्तन दुख में ही हो जाना है वो लड़की जो कहना चाहरी है उसका मतलब यह है कि आज शादी के गीत आए जा रहे हैं कल जब जीवन में परिशानियां सामने आएंगी पारिवारिक जीवन की जो हमारे सामने कठना ही आएंगी उस समय या यह जो ममता के गीत आज सुनाय जा रहे हैं आज गाय जा रहे हैं बच्चे को पालने में रखे पाला जा रहा है बड़े प्यार से जब वो बड़ा हो जाएगा उसके सामने सांसारिक परिशानियां आएंगी सांसारिक संघर्ष आएंगे उस टाइम यह सारी चीजें दुख मे बदल जाने वाली है। वेहर फोरेश्ठट। स्ट्रिम्स fallen, मेरे ऱंधिये जो दूर से जंगल की आवाज आती है, जंगल की धुने है, जो जंगल में मधुर आवाज है, पस्वबक्षियों की, वनस्पति में से हवाओं के चलने में से हवाओं के उस्फोर्थ rechts, हैं वो मुझे ज़्यादा प्यारी लगती हैं वेर फोरेश स्टिम्स आर फॉलिंग और जहां नदियां ज़रने गिरतें उपर से उनकी चलने की कल-कल की आवाज मुझे ज़्यादा प्यारी लगती है ना के तुम्हारे ये सांसारिक गीत मैं यहां नहीं रुख सकती मेरी परियों की कहानिया मेरी परियों की कथाएं मुझे बुला रही हैं मुझे जो आनंद मिलेगा मुझे जो मेरी आत्मा की शान्ती मिलेगी वो मेरी परियों की कथाओं में ही मिलेगी यहां मेरी लिए कोई आकर्शन नहीं है कोई चीज मुझे अच्छी नहीं लगती है। अंतरते हम कह सकते हैं कि यह जो लड़की है जिसके शादी की बात चलिए यह लड़की इस संसार से बिलकुल उदासीन है। यहां की शादी, विवा, ममता, बंधन इन में इसके कोई रुची नहीं है। मैं परकृती में रहना चाहतीए और परकृती की गोद में ही जाना चाहती है। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। तब तब के लिए, धन्यवाल। बच्चो आज की क्लास में आपका स्वागत है आज हम अपनी तीसरी पोयम दाविले सौंग लेंगे और आज उसकी हम एक्सरसाइज करेंगे आप लोग अपने नौटबॉक्स ले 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 और मेरे साथ लिखते चले मैं आपको बोलता हूं और आप लिखें इसमें पहले कंप् तो उसका सेंटरल आइडिया लिखेंगे या अपनी टेक्स्टबॉक में से किसी भी पोयम की चार लाइन लेकिन वो पोयम आपके पेपर में ना आई हो तो पहले हम कंप्रिहेंशन लेते हैं इस्टेंजा वन स्टार्टिंग वर्ट्स हार हनी चाइल्ड डॉट डॉट डॉ 1. What is the name of the poem from which the above stranger has been taken? Who is the author of this poem? 2. The poem from which the above stranger has been taken is the village song and the poetess of this poem is Sarojini Naido 2. Which ceremony is about to begin in the above stranger? In the above stranger the wedding ceremony is about to begin 3. What the girl's mother draws her attention for? The girl's mother draws her attention to that the bridegroom is coming on horseback to marry her. 4. Point out the rimming words in the above stranger. The rimming words are going and blowing or you and you. Stranger to start. Starting words are mother mine and the last words are coalition. Question number 1. What did the daughter tells her mother? Answer. The girl tells her mother that she is going to the forest. Question number 2. Why does the girl want to go to the forest? Answer. She wants to go to the forest because the voices of the forest calling her? Question number 3. Who is calling the girl? Answer. The voices of the fair fox and the forest? Question number 4. Where are the champa birds blowing? Answer. The champa birds blowing on the branches of the champa. Question number 5. What does the mother remind of the girl? Answer. The mother reminds the girl of the bridal song? Question number 6. Where are the bridal robes? Answer. The bridal robes are getting ready at the loom. Question number 3. What are the colours of the bridal robes? Answer. The colours of the bridal robes are getting ready at the loom. Question number 4. What are silver and saffron? Question number 4. Point out the rimming words in the above stanza? Answer. The rimming words are blazer and blazer or glowing and going. Question number 4. Starting words are the bladder song. Last words are arc calling. Question number 1. What type of condenses are you? Do the bridal songs and cradle songs have? Answer. The bridal songs and cradle songs have? Answer. The bridal songs and cradle songs have the contingencies of showroom. Question number 2. Why the girl is leaving the home? Answer. The girl is leaving the home because the voices of forest and fairy fox are calling her. Question number 3. Why can the girl not stay? Answer. She cannot stay because the fairy fox are calling her. And the voices of forest are sweeter than the cradle songs and bridal songs. Question number 3. In this poem is the one who is leaving the home. And the poetry of the poetess has expressed her love for nature. In this poem, the girl wants to go to the forest because she loves the nature. Her mother tries to prevent her from doing so. She gave the reference of pleasure of the worthy life, her lover and her love for her girl. But, the girl said that all the worldly things are illusions. So, she is going to the forest. Question number 2. What does the poetess want to tell us? Answer. The poetess wants to tell us that the material pleasure is fake. One day, this has to be changed in sorrow. The pleasure of nature is real. So, we should live with the nature. तो यह हमारी exercise थी, तीसरी पोयम की, जो पूरी हो गई है, आपने पूरी कर ली होगी, अगली क्लास तक के लिए, भाई, और थेंक्यू. प्रे बच्चो, गूर्ड मॉर्निंग, आज की क्लास में हम अपनी चौर्थी पोयम लेंगे, जिसका नाम है, The National Builders, और जो कंपोज्ट की गी है, R.W. इमर्शन के द्वारा, R.W. इमर्शन वाजन अमेरिकन एसेज्ट, फिलोसफर, और पोयेट, ही वाज बॉर्ण इन 1803, और ही वाज डाइड इन 1882, इस पोयम में, कवी ने हमें ये बताया, कोई भी देश महन कैसे बनता है, वो कौनसी बाते होती है, जो किसी देश को महन बन बनाते हैं, तो वो उन्होंने इस पोयम में बताया है, चलो इसे पढ़ते हैं, और इस बात को समझते हैं, not gold, but only man can make, कोई संपदा, कोई पैसा, किसी देश को महान नहीं बनाता है, बलकि मनुष्य, उस देश के उस राष्ट के निवासी ही उस देश को महान बनाते हैं, एक people great and strong, वह जनता, वह प्रजा, वह निवासी, जो महान होती है और मजबूत होती है, सुद्रण होती है, जिनके विचार, जिनके भावनाएं बहुत उच्चिस्तर की होती है, बहुत अच्छी होती है, जो हमेशा मजबूती से हर प्रश्टिदी का सामना करते हैं, वो ही लोग किसी देश को महान बनाते हैं, वो लोग जो अपने अपने देश की भलाई के लिए, अपने देश के प्रगत्य के लिए, किसी भी सच्चाई के लिए और अपने देश के स्वाभिमान के लिए हमेशा अडे रहते हैं, हमेशा संघर्ष करते रहते हैं, और भूके भी मरते हैं, संघर्ष भी करते हैं, परिशान भी होते हैं, लेकिन कब अपने रास्ते से जो विचलित नहीं होते, वो ही लोग किसी किसी देश को महन बनाते हैं हमारा दोसरे श्टेंजा ब्रेव मैं फू वर्क वाइल अधर स्लीप वो सहासी विक्ति वो वीर पुरुष जो उस समय भी काम कर रहे होते हैं जब दोसरे लोग सो रहे होते हैं अर्थात दोसरे लोग जब आराम कर रहे होते हैं उस समय भी जो लो किसी देश को महन बनाते हैं, who dare while others fly, वो महन लोग, वो सहासी लोग, जो उस परिष्थिती में भी अड़के खड़े रहते हैं, जिन परिष्थितियों में दूसरे लोग भाग जाते हैं, उनसे डर के रास्ते छोड़ लेते हैं, उनकी अपेक्छा वो लोग जो उन परिष्थ का हिम्मत से सामना करते हैं, मजबूती से सामना करते हैं, वो ही लोग किसी राष्ठ को महान बनाते हैं. they build a nation's place gusta deep क्यों कैसे बनाते हैं क्योंकि वो लोग जो राद दिन अपने काम में लगे रहते हैं हर पुरिस्थिती का सामना करते हैं हर इस्थिती में अपने देश के सम्मान के लिए अड़े रहते हैं वही लोग किसी देश की नीव को, उसके आधार को मजबूत करते हैं, उसके जो इस्तंभ होते हैं, जैसे मकान बनाते टाइम, बिलर्स बना जाते हैं, उसी तरह जो देश के आधार है, जो देश की नीव हैं, उसे वो मजबूती प्रदान करते हैं, और उस मजबूत इस्तंभ प्रगति तक ले जाते हैं, यानि अगर किशी देश का आर्थिक आधार, सामाजी का आधार, वैचारी का आधार बहुत अच्छा होता है, बहुत मजबूत होता है, तो उस देश को प्रगति करने से कोई नहीं रोक सकता, जिस देश के निवासी, सासी होते हैं, कर्तवे निष्ठ होते हैं, सत्य परायन होते हैं, वो ही देश महान होते हैं, यही इमर्शन हमसे कहते हैं, आशाय आपको समझ में आ गया होगा, थेंक्यू. आपको नहीं होते हैं, अपक्र जढ़ को समझे.